समीर बेटा मने तरह खाना और वेशन के लड़ू पैक कर दिये और थोड़े से लड़ू मना अलग डिब्बे में रख दिये उन्हें अपड़ी मकान मालिक की बहु को दे दिये अरी मम्मी तू कितनी अच्छी है अपनी उलाद के साथ साथ दूसरों का भी कितना ख्याल रखे है भहिया हु तेरा मकान मालिक है न गोविंद उमारे पड़ोस वाले गाम कई तो है इसना अत्ते सहु तेरा भहिया हुए अर उसकी बहु तेरी भाब्बी अब तूसे अपनी देवर माननेगे पर नहीं तो तुझे किरायदार जैसे सलूक न करेगी हा मम्मी यू बात तो तू ठीक कहरी वो विचारी सुमन भाब्बी है न मुझे अपने सगेर देवर सभी ज्यादा प्यार करें समीर बेटे तू तो कोले जाने की त्यारी करें अधिक है हा पिता जी म बहुत बड़े-बड़े स्कूल कालेज बढ़े बेटे तुम वहां जाके खूब पढ़ाई कर और इंजनेर बढ़ क्या दिखा तुम चिंता मत करो पापाजी मैं थारायू सपना जरूर पूरा करके दिखाऊंगा बेटे मैंने तिरे पर पूरा ब्रोशा है जबी तो इतन समीर बेटा सारा ध्यान पढ़ाई में लगए बेटा कई बुरी संगत में मत बैठिये तू चिंता मत करे हमारा बेटा बहुत समझदार है मारी कदे नाक निचनी ओन देगा यू ले बेटा भागवान का नाम लेका जा और जब वहां पहुंच जा तो फोन कर दिये ठीक है और बाइक बिल्कुल आराम से चलेए और एक बात सुन उत्रा खंड में जाके किसी चोरी के तक्कर में मत पड़िए तम चुप रहा हो बेटा तुझे कोई पसंद आवे ना तो तू बता दिये तेरा भ्याव उसी की गैल करवा दूंगी अरी मम्मी तू कितनी अच्छी है भगवान सबको तेरे येशी मम्मी देवे और मेरे जैसे पापा थारे जैसे पापा किसी गुना देवे क्यूं मैं इतना बुरा हूँ तुम तो इतने अच्छे हो पापा मैं हमेशा भगवान से ये प्राथना करूं कि मैं धरती पे जब भी जनम लूं तुम ही मेरे पापा बनो अरे मेरे बेटे तरने के बात कह दी दिल खुश कर दिया आजा मेरे गड़े लग जा ठीक है बेटा ध्यानते जाईए जा ठीक है पापा जा रहूं लेवे सलीम मार सुट्टा अरा तुई खीची सुट्टे को मैं ना पढ़ता सुट्टे वाजी के चक्कर में तुझा पता नी सुट्टे वाजी सियद के लिए हानिकारा के अबे साले कैसा ही स्टुडेंट है तू जो सुट्टे वाजी से दूर रहता है लोंडिय वाजी तो बहुत करता है तू लोंडि यो भाजी ना करता मैं, लॉंडियों का रस्पान करता हूं, चूज चास के फैक्ट देता हूं, अपना ता एक यूसूल है, यूज एंड थ्रो, अबे साले, किसी दिन 376 में जेल जाएगा, देख तानिया आगी, यार सलीम, मैं तो इस तानिया पर फिदा हूं, मैंने कई बा आओ नहीं देती, यार आज एक बार ओ ट्राइ करता हूं, देख ले भाई तेरे अमन कर रहा है तो, तानिया, अब बेटे संकर, तानिया को पटाना तेरे बस की बात नहीं है, ये तो सिर्फ सलीम का सिकार है, सलीम का, और एक दिन इसे अपने प्रेम के जाल में फसा कर, इस अरे यार तानिया, तू इतना नकरा क्यों करती है, मेरी फिलिंग को क्यों नहीं समझती, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं, यार, I love you so much, शंकर मैंने तुझे पहले भी कई बार समझाया है, मैं या कोलिज में स्टड़ी करने आती हूं, आवारा गर्दी करने नहीं, और मुझे तेरी ये प्यार महुबच जैसी फाल्तु बातों में कोई इंट्रेस्ट नहीं है, समझा, तुम्हें इंट्रेस्ट नहीं है, मुझे तो इंट्रेस्ट है, मेरा दिल तो सिरिफ तुमारा दिवाना है, बताओ इसमें मैं क्या कर सकता हूं, अपने दिल को और अपनी फाल्टू की फिलिंग्स को काबू में रख मुझसे आज के बाद इस तरह की वाहियात बाते मत करना वरना मैं कॉलिज के हैट से बोलकर तेरी कंप्लेंट कर दूँगी आई बात समझ में अभी तो मैं दस दिन के लिए गाउं जा रहा हूं मेरी जान महां से लोट के आऊंगा तुमसे बात करूंगा मेरा प्यार तो तुम्हें एकसाब करना ही पड़ेगा हाँ वे रांजे निकल गया तेरी मोहबत का जनाजा आचला अब थोड़ी सी पड़ाई कर ले ले भाई बगवान ने अब क्या फसल अच्छी कर दीना तो समीर को चार पियां के गाड़ी दिवा दूँगा अथरी बहान क्या अथर पजा में निकलती दिख्या लेबा हो गया काम लेबा फेटीचर टंकी तो खल ली होगी अब अपनी दुकान पर पोच्छा मार के घर को चलू अथ तेरी बहान के काठ लिया अरा यू तो पाइने भी घर गया बाई अब अपनी दुकान कैसे धूँ यार परदान ने ट्वैल चला रखी पर अपनी सनी दुकान वहाँ लेकर कैसा जाओ परदान जी दुकान न देख लेंगे एक काम करता हूँ परदान जी को फोन करका यहीं बुला लेकता हूँ हलो अपर दान जी के फाल चला है रह मेरा फोन का ल сдख कोंगी को पाइं का से बुल रहां मैं अपने मूदह बॉल रहा हूँ मैं थारे गाउं का फटीचर बोल रहा हूँ, मैं थारे ते एक बात पुझ्जू, तम अब की वेर पर धन्नी में उठो गए के? मैं तो पिछली दो योजनाव से जितता रहा हूँ, अब कभी लडूंगा? जितूंगा भी? मारे कुणबे में 25 वोट हैं, जो तमें वोट लेनी हो, तो तमें मेरा एक काम करना पड़ेगा? मैं तो गाउं की सेवा करना खातर हूँ, सब का काम करूँ हूँ, तू बताताने के काम है मेरते हैं? अजी तम ने जो मेरा एक काम कर दिया ना, तो महरे कुणबे की तो कुणबे की, मोहले की भी सारी बहुट तमें दिवंवा। अरे यू बात तो ठीक है, पर तु अपना काम तो पता, के काम है तुझे मेरते हैं। परधान जी तम इस टैम अपनी ट्वैल पे बेठ्थे हो ला। हां बेठ्था हूँ, तुझे कैसे पता। नू मत बुझ्यो मुझे कैसे पता। तम एक काम करो, डिबबाया बोत्तल में पानी ले गए, और तम अपनी ट्वैल के पिछे आजो, मैं वही बेठ्था हूँ। हेलो हेलो, अरे फोन काट दिया, और काम कुछ बताया नहीं, पानी कर दबा मंगा रहे पठ्था, चलू वाई पानी ले के चलू, के पता विचारा प्यासा बेठ्था हूँ। रहे कहां रहेगे परधान जी, बोट लेनी या नहीं लेनी। पर नू तो बता के काम हैता नहीं मेरते हैं। अरे मेरी सासू के, मैं गाम का परधान हूँ, और तू अपनी दुकान दुआन खाता हैं मेरते पानी मंगान लग रहे, तन्ने सरम नहीं आई। अजी परधान जी, सरम मुझे क्यों आवेगी, सरम तो तम है आवेगी, जब तम इस पानी तै मेरी दुकान दुआओगे, अब फटा फटा आओ अब, देर मत करो, मेरी दुकान दुआओ, जो तम बोट लेनी ही तो अराम के भीज, दुकान तो के म मैं तुझे सारे कोन की दो दूँँक। अरे तानिया रुको तो सही हा सलीम बोलो तुम्हे कुछ काम था मुझसे यार काम तो कुछ खास था नहीं फिर तुमने मुझे इस तरह यहां क्यों रोका यार मैं ये कह रहा था हम दोने इस कॉलिज में एक बैच में पढ़ते हैं क्या सोच रही हो यार चलते हैं न प्लीज सलीम मैं तुमारी क्लासमेट हूँ इसका मतलब यह नहीं कि मैं तुमारे साथ कहीं भी घूमती फिर हूँ मैं उन लड़कियों जैसी बिल्कुल नहीं हूँ सलीम जो पढ़ाई की आड में लड़कों के साथ मत्रगस थी और आवारा गर्दी करती हूँ गूमती हैं मैं थोड़ी अलग टाइप की हूँ डियर साली आकिर कब तक बचेगी तेरे जैसी सैंकडो हिंदू लड़कियों को अपने लव जहाद का शिकार बना शुका हूँ मैं मामा जी छक्के खाओ बिस्कुट पेट भर के एक बिस्कुट छूट ना नी चाहिए कहो तो नमकीन भी ला दूँगी के कहरी लाली बीन बजा दूँगी ना लाली बीन न वज़े ये विलकुल भी घर में साप लिकेडिया आओगा यहां तो पहाड़ों में वैसी साप सल इंडियों का जाद जोर हो रहा अरे बहरे ममा मैं यू ना कहरी बीन बजा दूँगी मैं यू कहरी मैं तेरे लिए नमकीन ला दूँगी के के रही सोया भीन खवा दूंगी ए वेट्टी लक्षमी तुझे तो पता मैं सोया भीन ना ख़ता कुछ खवा नहीं है तो मुझे रसगुले खवा समोसा खवा कलाकंद खवा और पनीर के पकोडे खवा दे एरी मेरी प्यारी लुगाई श्री मती लक्षमी बाई इस बहरे कु बिसकुट खुआ के मेरा नास करेगी के अरे तु पागल हो रहा के ये मेरे दूर के रिष्टे के मममा लगया है और इन्हे बिसकुट खुआने से तेरा कु करनास हो गया एरे मेरी लक्षमी बाई तेरी आज तक समझ में क्यों नहीं आई यो बहरा बुढ़ा तेरा रिष्टे दर यो है मारा किराएदार इस पर मेरे मकान का किराय तो दिया नहीं जाय रहा और तू चाहे बिस्कुट चटारी ए के के रहा मुझे पटारी रहा हराम के बीज तू ममा भाण जी के रिष्टे पर क्यों लाच्छन लगा रहा रहा यो धर्ती पट जागे और तू उसमा समा जागा रहा ओ बहरे भट तू अपने कान में फुक्या हुआ गरम करके मोबील आयल क्यों नहीं गिरवाता तुझे क है कुछ और सुने कुछ और के के रहा चोर रह तेरी मोसी के बुड़का भर लू तू मुझे चोर बता रहा रहा मैं चोर ना हूँ मैं तो लक्षमी भाई के दूर के रिष्टे का मम्मा हूँ और इसके बालकों के भ्याह में बात भी तुम्ही बरूँ हुआ रहो शकर हुआ रहे जवाई बाबु तो से मेरा नाम भी भूल गया मैं रामलाल नाहीं मैं तो जनेश्वर हूं जनेश्वर अगर तू जनेश्वर है तो नहीं है पर दोड़ा दोड़ा एक दिन तेरी मूच पाड़ दूगा तेरा मडर करका 302 में जाना ही पड़ागा और कई पूर तो ऐसा जी करें जो घरवाली है ने लक्ष्मी भाई इसे भी जहर दे दू चाह में मिलाक है जा करूँ यार ये हिरोईन कौन सी चाक्की का पिसाट टाखा है जालिम कतई ऐसी लगें जैसे रसम लाई इन्हें देख तो हो जा मेरा बी पी हाई कास मेरा भ्यावी किसी हिरोईन से होता तो भई मज़ा ही आ जाता मेरी इजाज़त कुझना मेरा फोन देखने की हिम्मत कैसे हुई तुमारी मैं इसमें कोई S.V.C. छी ठोड़ा देख रहा था मैं तो पनीर बनाने की रेसिपी देख रहा था क्यूं क्या जरूरत है क्या करना है रेसिपी का अरे मैं सोज रहा था आज तुझे पनीर की बिरियानी बना के खुआता सुमन यार मैं तेरा पती परमेश्वर हूँ मैं एक मर्द हूँ ये लुगईयो वाले काम मुझे मत बताएकर मैं नहीं करूँगा ये औरतो वाले काम अच्छा शादी से लेकर आज तक तो तुम यही काम करते आ रहे हो फिर आज क्या हो गया बास सुन ले भाई सुमन, अगर तू मेरे से ऐसे ही लुगईयो वाले काम करवावगी न, तो मैं मोदी जी की कसम खा के कह रहा हूँ, तेरा घर छोड़ के भाग जाओंगा, पुलिस के भ्यात ना हूँ अच्छा हिम्मत अधा भाग के दिखा, लद्दाख तक भी तरह पिछा न छोड़ूँगी, साथ फेरे लिए तेरी गयल, ऐसे कैसे भागने दूँगी तुझे अरे माफ कर दे भागवान, मैं कहीना भाग रहा तुझे छोड़ के, मैं तो तेरी गयल मजा कर रहा था यार इसकी गयल लव मेरीज करके, मैं तो बुरा फसिया, यू तो मेरी जरासी भी इज़त नहीं करती इज़त कैसे करूं में तुमारी, छे साल हो गए हमारी शादी को, और तुम आज तक मुझे मानी बना पाए, तो बताओ ना, कैसे इज़त करूं में तुमारी अरे, तन्य मेरे मन की बात कह जान ली, तु काड़ा जादू भी जाने है के मैं जादू गर्नी नहीं, घरवाली हूँ, और घरवाली ना, पती की सारी बाते समझ लेती है, पती के बिना बोले भी यह, यू तो CBI से भी चार कदम आके है, ए भगवान मैं कहां फस गया मैं सोचूं, उसे ही जान ले, मैं तो तुमारी सारी बात जान लेती हूँ, पर तुम मेरे मन की जानना ही नहीं चाते, कि मुझे क्या चाहिए, तुम्हें फिकर नहीं है इस बात की बता के चाहिए तुझे, स्कूर्टी चाहिए, आईफोन चाहिए, हीरे के गहने चाहिए, मैं अपनी किड़नी भी एक दूँआ, पर तेरी च्छा पूरी करूँआ, बता के चाहिए मुझे ये सब कुछ नी चाहिए गोविंद, मुझे बस एक उलाद चाहिए अब बताओ बाई, ओलाद रेडी पे तो बिक्ती नहीं, जो मैं खरीद के लाके देदू इसे, ओलाद तो भगवान की देन हो, जब उसके जी में आवेगी देवेगा, ना जी में आवेगी ना देवेगा, बाई मैं तो पुरा हंगा लगा रहा, पर सुसरा कोई रिजल्टी कि अ कि अ कि नोड़ थेगा, प्राई टुरा इंचाओ। ले मेरी प्यारी प्रानेश्वरी, सेब खा और सिहत बढ़ा मेरी प्यारी लखनी भाई, अगर तेरी इजाजत हो तो एक फांक मैं भी खाय का देख लूँ, यो सेब खटा है या मिठा? ना तो यू मिठा, ना यू खटा, यू तो कड़वा है, और तुझे यू खाने की जोरत ना है, मुझे खा लेन दे अच्छा, ना कोण सा रांट का जमाई हूँ, जो एक फांक भी निखा सकता सेब की? एक बात बताओं, मेरा दिमाग मतना खराब करे, ना तो घर में धरे हुए, अलू, गजड, लशन, प्याज, टमाटर, सारो को कच्छा चबा जाँँगा, जोट्टे की नसल का है के? जोट्टा बोलरी, अपने पती परमेश्वर को जोट्टा बोलरी लक्षमी भाई, चुप हो जा, ना तो तेरी जीब को बार काड़क है, तेरी जीब में पांच साथ गाठ मार दूआ, तु जाने कितना खत्रना काजमी हूँ मैं, अच्छा, मेरे याग है, उन्ची आवाज जीब मोल रहा, लाओं बिल्लन ठाक है, बिल्लन मतला ये लक्षमी भाई, तेरे बिल्लन की मारस है, मेरा नरम, मुलायम पिछवडा, सूज का भटूरे जैसा हो जावे, मुझे सोब थोड़ी तुझे पीटने का, तो हमें तो लूट लिया मिलके, इश्किवाल में, जा, वागी मानानी कॉलिस से, आज उस पे से किराया लिया घर का, जो हुकुम मेरे आका, आज इस तानिया की बच्चीत है, अगला पिछला सारा किराया वसूल करका हुआ, नहीं तो अपने घरते से बार बगाऊंगा, हाँ, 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 राजेंद्र जी, राजेंद्र जी, क्या हुआ, आप मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं, आपकी तब्यद वब्यद तो ठीक है न, अजी मेरी तब्यद चाहें कितनी भी खराब हो, आपकी सूरत देखते ही एक दिल ठीक हो जा, अच्छेया, ऐसा क्या है मेरी सूरत में, जो मेरी सूरत देखते ही आपकी तब्यद ठीक हो जाती है, एक बात बताओं तानिया जी आपकी सूरत सूरत नहीं है चलता फिरता पूरा का पूरा मेडिकल इस्टोर है आपकी आखे गुलकोस की बोटल से कम नहीं आपके होट एकदम विटामिन की गोड़ी और आपके जो ये गुरी गुरी गाल है ना ये तो एकदम चवन प्रास है, मेरी चाहे कितनी भी तबियत बिगडी हो, लेकिन आपको देखते ही, आपकी मोहिनी सुरत देखते ही, एकदम देखो जाँ वैसे कुछ भी कहो राजिंद्र जी, आप आदमी बड़े मज़ेदार हो, अपनी वाइफ को तो जरा सा भी बोर नहीं होने देते होंगे यह गलत बात है आपकी राजिंद्र जी, इस तरह से अपने वाइफ को गलत मत बोलिये मैं गलत नहीं बोल रहा हूं तानिया जी, सही बोल रहा हूं, मेरी गरवाली है न, कबाड़ा है कबाड़ा, और किसी दिन मैं उसे कबाड़ी को बेज दूआ अच्छा आप यह सब छोड़िए और यह बताईए कि आप यहां मेरे रूम में किसली आये थे अजी मैं अपनी मर्जी से थोड़ा ही आया, मुझे तो लक्षमी बाई न भीजवाया आप से कमरे का किराय लेन अच्छा अच्छा यह लीजिए और मैरे घर रह रही है अप यह लेन जी आपको नहीं कुछ भी पता, आप बहुत भोड़ी हो आप हो छातरा,अपना गर छोड़ के शिक्ष्या पराप्त करन यहां उत्रा खंड माई हो और मारे गर रहरी हो अब आप ही बताओ, मैं एक छात्रा से किराया कैसे ले सकूँ, है? वा, आपके विचार तो बड़े लाजवाब है राजेंदर जी जी राजेंदर का तो दिल भी सुनने का है, मेरा तो ऐसा जी चाव है अग अपना दिल निकाल का आपके कदमों में रख दूँ देखो दानिया जी, जब तक आप हमारी किरायदार हो, तब तक आप मुझे अपना अफ्रेंड माननो मेरा मतलब है, अपना फ्रेंड माननो और आपको पैसे की, या किसी राजशन की, या किसी भी चीज़ की जरुत हो सोच लो, अगर आपकी इस महरबानी का पता, आपकी वाइप को लग गया न, तो वो आपको गिले, तोलिये की तरह निचोड़ देगी अजी निचोड़ देगी तो वा, तब जब उसे पताच लगा, मैं तो उसे बताऊ नहीं अपनी सरकत के बारे में तो इसी बात पर मूँ मिठा करो, चोकलेट खाओ, बहुत दूर तलाया है, हाँ पाड़ो मन अजदीक दुकान भी नहीं होती और कोई चीज की जरुत हो, तो बिलकुल ये सारे मर्द भी न, एक जैसे होते हैं, आशिक मिजाज और लफंगे इनको कोई लड़की दिखी नहीं, कि बस इनका फ्लर्ट करना शुरू खेर, मुझे क्या, मेरा तो कोई क्या ही विगाड़ेगा, चोकलेट खाती हूँ लो ममा जी से बखाओ, और मुझे ये बताओ, थारे काम धंदे के के हाल हैं? के कहरी लाली, छत के उपर तिरपाल है, ये लाली ते नहीं छत पर तिरपाल क्यों केर दी, उतो भीग जागी, खराब हो जागी बारिश में अरे ममा मैं नू ना कहरी, मैं यू कहरी तिरप काम कैसा चल रहा? अच्छा, तू काम धंदे को बूजरी, के बताओ बेट्टी, काम धंदा तो मेरा घणा मंदा चल रहा, कमाई दमाई ना होरी कुछ भी है लक्षमी भाई, तेरी या बात मेरी समझ में नहीं आई, है, मुझे तो तन्हें एक ठांग भी नी चखाई, और अपने इस हराम खव ममा को सेव खुआरी है, कैट-कैट कै मेरे ममान रिष्टेदारी के नत्य ते महरे महमान है, और इने खवाणा प्याना मारा फरज बने, अरे महमान नी है, यो खागड सैतान है, सैतान, इससे सेव ना खवा भे, इससे तो मुझे मारने का जैर खवा, यो मरे, और महरा पैंडा चुप जा, ए, के करा दामाद जी, तेरे ते भी ममा रूष जागा, रे दामाद जी, तू मेरी गैल कितना भी बुरा बरताओ कर ले, पर मैं तेरे ते कदी नी रूष होनेगा, पूरी रिष्टेदारी नी बहुआ, रे ओ, बहरे भट, जो मन तुझा बोला ना, वो सही से समझ ले, अक हिंदी मा समझाओं, ए मैं, के कह रहा, मैं अपनी दुकान पर चला जाओं, और अब जमाई बाबु, तेरी इस बात को तो मैं जरूर मन नुआ, मैं दुकान पर जा रहा हूं, यू बात तो तरने बिल्कुल ठीक है दी, इस टेम तो मुझे दुकान पर होना चीए था, ले जा रहा हूं मैं तो, ठ अब जरू कह रही, मेरा चैक भुना का तब धुंगी, वह कौन सी कमपनी में नोकरी करे, जो से तन खागा चैक मीला, और वह भी भुना नी अभी, या मारा बेकूप बना रही, अरी मेरी प्यारी लखनी बाई, तू क्यू छो मैं रही, वह बिचरी कौन सा मारा किराय लेकर बही जाए रही, तू अरामत है, सेब खागा मनने तो न्यूस होच्चा था, यहां उत्रा खंड में प्रोपर्टी का बिजनीस करके, अडाईनी और अंबाईनी की तरह, अर अपतिया आद ही बने जाऊंगा, और बना के, घरवाली का गुलाम, ना में या पहडों में सुटिंग करने आता, ना यू सुमन मुझे मिलती, ना मुझे इससे प्यार होत्ता, अना यू मेरे गळे में गलती, इसने गुलाम बना कर रख दिया मुझे, जाडू लगवावे, बरतन मजवावे, रोटी बनवावे, अब करू तो के करू, इससे पीछा कैसे जुट, साली महारी तो लाइफ की लंका लगई, कोन है, नया न पड़ से बुल्लू सूं, तु एक काम कर, मन्ने अपनी भैं सरी करवाणी से, तु जंडू की टोयल पर अपने जोटे ने लेगा आजा, ता बड़ा, अरो, पप्पू पेल्लू पाणी पतवाले, मैं भैं सरी करवाणी काम न करता हूं, मैं तो प्रोपरिटी बिकवाणी क काम करूं, तुझे कोई जमीन, पलाट, मकान, दुकान, बेक नहीं हो या बिकवाणी हो तो मिरसे बात कर, अट नहीं तो साले भोन काट, गलत नंबर मिला दिया दनने, हट, साले रोंग नंबर आओं में, मेरे पे साले 90% रोंग नंबर वाले गभोन आओं, रोंग नंबर वालों ने दिमाग खड़ाब कर गेर रख्या, एक तो ही सुमन्ने दिमाग के इस्ते सी कर गेर रख्या, उपर से साले ये रोंग नंबर वाले, इन्होंने दिमाग की ओर मा बहने कर रख्या, गोविंद, बैठे-बैठे मेरे दिमाग में एक आइडिया आया है, दिमाग त मैंने पोछ रहा था की आईडिया आया तिरे दिमाग में तुम मुझे तलाक देने की सोच रहे के तलाक तलाक तुम्हे साथ जन्मों तक भी नी देने की और रही बात मेरे आईडिया की तो मैं ये सोच रही थी कि संतान का सुक तो तुम मुझे देने से रहे तो मैं क्यों ना अनातासरम से ही बच्चा गोद ले लू देखो मैं अब बिना बच्चे के नहीं रह सकती मुझे हर हाल में एक संतान चाहिए रे भागवान थोड़ा सबर राख तू दूसरी की संतान गोद लेने की बात कर रही है मारे खुद के आट-दस बालक हो जागे भागवान पर भरोस्त राख अरे कब होंगे आट-दस बच्चे अभी तक एक मुस्सी का बच्चा पैदा ना हुआ मेरी जान सुमन इतनी बेसबर मत बढ़ थोड़ा भागवान पर भरोस्त राख तू मुझे एक मौक्का और दे अगर एक मैन में तेरे गुल्लू मुल्लू पैदा नहीं कर दिया तो अब मेरा नाम नहीं हाँ हाँ तू तो जादूगर है ना एक मैन में फूग मार के बच्चा पैदा कर देगा हट परेखू तेरे बस किनाय कुछ भी जंडू लाल कहीं का बाब्भी राम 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 जी राम राम और गाउं में सब बढ़िया है न देवर्दी आ गाउं में सब ठीक ठाक है मोजबार सब मज़े ले रहे हैं बाब्भी माने तेरे लिए लड़ू बेज़े हैं दिस सी गीगे अपने हत्तों से बना के बाब्भी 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 घर की माल कीन है इसलिए भाब्भी का ख्याल जादर राखना पड़े तेरा की तू तो जोरू का गुलाम है तो जोरू का गुलाम है तेरी कोण परवा करें तेरी वैल्यू की है इस घर में सुणूले सुमान की बच्ची तेरे कारण यू किरायदार भी मेरी इज़द में पिंचर कर रहा हाँ तो इसमें मेरा क्या कसूर है दूसरों से इज़द कराना तो अपने हाथ में होती है हरे इजद के मेरी कोई ऐसी तेसी करेगा जब तन्य मुझे घर में जोरू का गुलाम बना रख्या मैं तो अपनी मर्जी से इस घर में पाद भी नहीं सकता और हाँ कान खोल के सुन लो जब तक मेरी कोई ओलात नहीं हो जाती न तब तक कोई इजद भी नहीं होगी तुम्हारी है तेरी की इन दुन्नों की तो होगी माबारत सुरू अब यहां से लिकड़ने में इस फायदा सुमन मेरी बात कान खोल के सुन ले तू अकेले में मेरी कितनी बेजिती कर लेकर मुझे मुर्गा बना के कुकडुकु करवा लेकर पर यार दूसरों के सामने तो मेरी इज़त कर लेकर आखिर मैं तेरा पती परमेसर हूँ यार हाँ तू है तो मेरा पती पर है बिलकुल बेकार ना तेरा मुरब्बा गिर है ना अचार कदी कदी मुझे अपनी दुरुगती देख के ऐसा लगए कि मन नहीं धर्ती पर जनमले गलती करती दिख्खे जी एक बर तान्या को फोन करकर राजी खुशे की तो पूछला आरे यार तेने तो मेरे मनगी बात कह दी मैं अभी तान्या को फोन करने वाला था हरे भाईया का फोन हेलो हाँ भाईया ठीक हो तुम भाई हम भी ठीक है यापे भाई तेरी भाबी तुझा बहुत याद कर रहा है भाबी की याद तो मुझे भी बहुत आती है अगर क्या करूं पढ़ाई के कारणी तो आप दोनों से दूर आकर है ना पढ़ रहा है बेहन तो अपनी पढ़ाई मन लगाया कर पर किसी चीज़ की परेशान नहीं हो तो मुझे बताई हो पैसे तो भईया आप हर महीने मेरे अकाउंट में ट्रांसफर करी देते हैं बागी किसी और चीज़ की जरुरत फिलाल तो मुझे है नहीं बस तो ठीक है तो अपनी बढ़ाई कर मैं अगले आपते तुझे से मिल लाऊंगा बाई आज की ब्रेकिंग निउस एक मुस्लिम आशिक ने अपनी हिंदू प्रेमीका का क्या मडर शरीर के किये 35 टुगडे लाश को गाड़ी की डिकगी में डाल के ले जा रहा था ठीकाने लगाने पुलिस ने क्या कि रफ्तार लड़के का नाम आपता पताया जा रहा है हिंदू लड़की विद्या को खताया था अपने प्रेम जाल में जिस हतियार से उसने विद्या के टुगडे टुगडे किये वो हतियार भी पुलिस ने बरामत कर लिया है मिल दें छोटे से ब्रेक के बाद इतना बड़ा साइको लवर तुम्हेने आस्टक नहीं देखा अपनी गर्फ्रेंड के इतनी बेरहमी से पैतिस ठुकडे कर दिये यार पढ़ते पढ़ते भूग लगल लगई एक काम करूं माने चलती भी ने खाना दियाता पहला खाना खालूं फिर रात को चम के पढ़ाय करूं बई एक बात तो सचे दुनिया में कहीं से लेकर कहीं लो गुमलो और कितने बड़े से बड़े होटल में खाना खालो पर जो सुवाद मा के बनाए हुए खाने में उस उसरा कहीं नहीं मिलता चलो खाना खाते हैं लेवाई समीर खीर खा तेरी भाबी ने बेची खीर भाबी ने बेची भाबी की बनाए खीर तो मुझे बहुत पसंद है भाई मैं तो नू कहूं बगवान सुमन भाबी को जुड़ूआ बच्चे देवे कितना ख्याल लख है मेरा यूं बेच्टे है मोज तो तुई ले रहा हमारे घर में रहके मेरी घरवाली मुझे तो करें परेशान और तुझे खोवे पकवान के मामला है यूं ओ भाई तो अपने दिमाग में कुछ गलत फैमी मत बाड़िये यू कई छुपावाय मामला ना उतो भाब्बी का बडप्पन है जो मुझे अपने सगे देवर सभी जादे प्यार करें अरे जह कोई यू इतो बात मेरी समझ में आरी मेरी घरवाली दूसरों की केल तो करें सही सलूक और मेरी इजद मूत की निकरती मुझे तो यू इस घर में नोक कर समझे और वो भी बिनातन खावाला यार गोविन देख बात बताऊं तेरे में कोई कमी बेसी है जो सुमन भाब्बी तेरी गेल ऐसा सुलूक करें ना तो सुमन भाब्बी तो इतनी अच्छी है अरे ऐसी कि तैसी अच्छी है एक बात बताऊं किसी को बताई ये मत मैं सुमन का मढर करने की सोचाओ साड़ा ना रहेगा बांस और ना बजेगी बांसुरी ओ भाई गुस्से में कोई उठम ना कर दिये थोड़ा ठंडे दिमाक से सोच तेरी बहु तेरे से इतनी उखड़ी उखड़ी क्यों रह वै रे यार के बताऊं यू सुमन आज लो मा नहीं बन पाई न इसी वज़े से इसने मेरी जद का रायता कर रख यार मुझे तो ऐसा लग रहा तू भब्बी को ठीक से खुराग न देता जबी तो यू मामला कड़वाट में बदल रहा तू एक काम कर तू कोई तागत बढ़ाने का नुस्का खा ले अरे यार तुई बता दे मुझे कोई नुस्का तुझे पताओगा मैं दुकान पे से लाकर खा लूँगा अरे मैं कोई हकीम तारा चंदू जो तुझे नुस्का बता दूँआ भाई यूटूब पे सरच कर बते ले डाक्टर वैद मिल जाओंगे उन से ले ले दवाई अरे यूँ आइडिया से ने बहुत बढ़िया दे दिया अब मैं यूटूब पे खोज जुआ जागे कोई न कोई पार मूला तुँ आराम से खीर खा भाई वागे में खीर गजब बना रखी मज़ा आ गया भाई भाबी हो तो इसके जैसे हो ना तो हो ही ना इताणिया कहा जारी मैं बस क्แล जारी थी भाबी क्यों क्या हूआब बताओ कुछ काम था आपको मुझसे तेरे से काम था यभी तो तुझे रोक्का तुम्हारे घर का किराय क्यों नहीं देती हर बार कुछ ना कुछ बहान न लागा दे के जी मैं दे रे क्या? मैं किराय देने के लिए बहाना बनाती हूँ ये आपसे किस ने कहा? वो मेरे निखट्टू पती राजिंदर ने बोला राजिंदर जी आपसे जूट बोलते हैं भावी मैं तो जब भी उन्हें किराय देती हूँ वो लेते ही नहीं कहते हैं इकटा करके दे देना अगर मैं अब लूँगा तो मेरी डायन बीवी सारे पैसो के शॉपिंग कर देगी अच्छा? वो जोनी लीवर जैसे सकल का आदमी मुझे डायन बतावे हाँ भावी कसम से मैं जूट नहीं बोल रही हूँ अच्छा भावी अब मैं चलती हूँ मुझे थोड़ा कॉलीज के लिए लेट हो रहा है ओके बाई राजितर! मेरी प्यारी पत्नी लक्समी बाई तन्य मुझे तनी जोर के आवाज क्यों लगाई तेरी परचंड आवाज सुनके मेरा कलेजा काप क्या मेरी पिंडी अब तक थर-थरा रही तानिया को कह कर रहा था तू? मैं डायन हूँ किराई के पैसु ते सोपिंग कर लूँगी तेरी बहार खाई या तानिया की बत्ची उली चुगली कर गी चुगल दुट्टी तो योई सेर्डी कुझ जगागी इब देखो के बम फुक्टागा मेरे पार ओ मैंडक जैसी आखके निखट्टू आदमी के सोच रहा मुझे जवाब दे मुझे डायन क्यों बोल रहा था तू? लक्षमी तू क्यों उसकी बत्तों में आगी वहा तेरे ते जूट बोलगी अरे मैं तुझे डायन कैसकूँ है मेरी तुनी इंमत जूट वानी बोलगी जूट तू बोल रहा पठे आज ते जखुरक दे कही मननूंगी कर दे मुझे बाप कर दे आज के बाद नहीं कहुआ है का कुछ भी डार्लिंग आमलेट बना दिया है बढ़िया वड़ा मक्षन गेर के अब नहीं बताओ तो आमलेट को सुका खाओगी या ब्रेड पर लगा खाओगी ऐसा करो ओमलेट को बर्गर के साथ रख के लिया आओ अर हां टमैटो केचप बिरियाना आ गई ना बात समझ में आजी बिलकुल आगी अर्या मिरे यार गोविंद आज कल मार्कीट में नजर नहीं आ रहा के ब बिकवा दिये और जो भाई तुझे भी दो रुप्या कमाई ने तो बाहरे को लिकट मार्कीट में या घर बैठे ने तुझे को या टैची बरके देद देगा अर दिके बिना रोहता मा भी अपने बच्चे को दूज न प्यात्ती है पईस सही कह रहा तू देऊंगा काम ध संदे में बाद में ध्यान दे लेना पहले मेरा नास्ता तो लियाओ हाँ जी बिलकुल अभी लेक आया आपका हुकम सिर्मत थे पर हाम केस तुमारे कितने बच्चे हैं मेरत घरवाली ना बाबी बच्चे कहां तो होईंगे क्यों कहां गई तुमारी घरवाली मर गई अजी तो इसका मतलब अब वों फिल्मों में काम करने लग गई होगी तुमारी बाद मेरी जानी दुसूष्मन मेरा मतलब जाने मन आम लेट वारा सेंड़िच खा इसमें क्या सारा नमकी भर दिया? कोई भी काम ढंग से नहीं होता न तुमसे? ओ, नमक जादे किल का दिखे? चलो जी कोई बात नि सोरी? तेरे सोरी बोलने से क्या इस ओमलेट का नमक कम हो जाएगा? एक मिन्ट रुख, तुझे मैं सिखाती हूँ ओमलेट कैसे बनाते हैं? अरे, यहां कतम होसं बिखड लिया, बाग किसी भी छण करजदार बारी सोने वाली है बेच्टे मुकिस तुँ यहां तेलिकर लगाते, तेरे भी नमबर आ जाओ है रहे यार, इतना जुलम क्यों कर रही तु मेरे पर, किसे ने किसी बात पर रोज खुराक दे दे वै कैसा बेकार पती है तू, ना तो तेरे बस की उलाद पैदा करना, और ना ही तेरे बस की बर्गर बनाना करू क्या मैं दे रहा? फिलाल तो तु मुझे माप कर दे तन्या कैसे दिन लिकर तो ही, इस गोविंद की किलास लेनी सुरू कर दी? ओमलेट बनाया इस रसो ये ने, और नमक दाल के बिलकुल कड़वा जहर कर दिया, इसलिए किलास ले रियू मैं इसकी खुशबू तो बड़ी आरे भाबी, चैक करके देखू, कितना नमक है इस मैं? कोविंद भाई, नमक तो खेर ज़्यादा कर दिया तन्ये, पर तेरा यू आमलेट बरगर खाके, अपना तोगा नासता फुल तू तो बहुत चलाक लिए भाई, आमलेट बनाने में मैंनत करी मन्ने, सुमन से चूतरों बर डंडा खाया मन्ने, और आमलेट खा लिया तन्ये भाई देख, दाने दाने पर लिखा रहा खाने वाले का नाम, तू देख अपना काम, मैं तो चला को लिज बाई भापी, बाई देवर जी अब क्या खड़ाओ के मेरा मूँ देखता रहेगा, या मेरे लिए दूसरा नासता बना के लाएगा लाओंगा, दूसरा नासता बना के लाओंगा, ऐसा हो सकता ना लाओं तेरा मेरे लिए, मेरा तेरे लिए, हम दोनों का जन्म हुआ एक दोजे के लिए हो शिट, अब क्या हो गया इसे, ये स्कूटी स्टार्ट क्यों नहीं हो रही यहां तो कोई आस-पास मैं कहने इक भी नहीं है, अब क्या करूँ, कॉलिज कैसे जाऊंगी मैड़ के बाद, इसकूटी के तबहत खराब होगी के, तेल निमट गया इसका, ये इंजन में कुछ खराब भी आगी इसके ए मिस्टर, मैं कोई मकैनिक तो हूँ नहीं, कि मुझे पताओगा मेरी स्कूटी में क्या खराबी आगई, मुझे तो बस इतना पता है, कि मेरी स्कूटी चलते चलते बंद हो गई मैं कुछ हेल्प करूँ अपने आपको जादे स्मार समझ रहा है, सोच रहोगा स्कूटी ठीक करने के भाने से इंप्रेस कर दो, इडियोट गईगा अरा मेडम इतने सोचने के जरूतना है, मैं कोई उठाएगी रहा ना हूँ, जो तेरी स्कूटी लेगा भग जाऊँँआ, मैं तो इंसानियत के नत्ते तेरी हेल्प करना आ गया था ठीक है, जादर डायलोग मारने की जुरूत नहीं है, देख लोग कोशिश करके अगर तुमसे कुछ हो पाए तो अरे इसका तो तेल खतम हो गया, मैं एक काम कर रहा हूँ, इसकी चोक लगा रहा हूँ, पास में पैटरल पंप है, वहाँ तक चली जाएगी वहाँ तेल डिलवाली हो जाके अर ना तो मैं लागए दू एक बतल तेल, आरे नहीं नहीं रहने दो, मैं खुद मैनेज कर लूँगी, ठीक है भई खुद मैनेज कर लियो, मैं चोक लगा रहा हूँ कमाल है, इसने तो मुझसे फ्लर्ट करने की कोशिश की ही नहीं, इसका मतलब ये दिलफैक लड़का नहीं है तब ही तो मेरी हेल्प करके चुप-चाप चला गया यार क्या बात है, तानिया नहीं आई आई आज रोज तो इस टाइम आ जाती है, यार मुझे लगता शायद आज उसने रैस्टी कर लिया चलो चलते हैं फिर अरे तानिया तानिया सुनो, रुको अरे तानिया, रुको तो यार हाँ बोलो यार मुझे तुम से कुछ बात करनी है लेकिन मुझे तुम से कोई बात नहीं करनी और सुनो, आज के बाद मेरे रास्ते में मताना वर्णा अंजाम भुरा होगा समझे? बड़ी हराम लड़की है तो लेकिन साली कब तक बचेगी? एक नए एक दिनी से अपने प्रेम जाल में फसाई लूँगा हाँ यार मुझे तो ऐसा लगए मारे तो रिचार्ज के पैसे भी जट्टे के पिछवाडे में घुसके दिखे अच्छी मुसी बताई बा मारी तो आईडिया हंसराज के दोरा चलता हूँ आखिर वो महारे गाउं का परधान है जनता की समस्या का समाधान करना उसका फरज है महीं चलता हूँ रे उस्षा रोटी लेन पानी पच लीगी के भूख्य कान पेट में चुए कूदरे बन रही है रोटी तम तो एकदमी खड़ उतार दो जोरासी भूख के लगजा आप आई खो बैठो सबजी बन रही है रोटी बनाने में टैम लगेगा अरी कोई कलकी रखी हो तो वो ही लिया एका दी हां रखी एक रोटी देख बागवान बात सुन भूख न देखे सुक्ती रोटी और प्यार न देखे जात पात जो रोटी रखी उसे ही लिया जा भूख लगरी है अरी साहिरी मेरी समन्सी मन आई पर चलो मारोटी ला रही हूँ जा लिया लोजी खाव रोटी जै अन्देव जै दर्टी राम राम परदान जी अरे राम राम पटीचर राम राम आँ पटीचर रोटी खाले ठारे कहे कू कैसे टाल सकू खालूँ आ रोटी परदान जी रोटी खाके मज़ा आगा बस एक लोट्टा छाज और एक गुड की डड़ी ओड़ा दो मज़ा दुगुना हो जागा ओ फटीचर के चोद्य नहीं नहीं फरमास बता रहा तेरे बाप नहीं होटल खोल रखा एक रोटी धरी परदान जी को भूक लगरी उसे भी तू सटक गया अरे फटीचर तु बिखारी की डाल मारे घर में आ बलया तु या रोटी खान आया था के नहीं नहीं परदान जी मैं रोटी खान थोड़ी आया था मारे घर में रोट्यों का तोड़ा थोड़ी है मैं तो तमें एक काम की सला देना आया था हाँ जल्दी बता के सला दे रहा परदान जी मैं तमें यूँ सला देना आया हूं गाम में जितने भी ठलवे हैं सब है काम पर लगा दो और फेर देखो बोट कैसे टपा टप टप केंगी परदान जी परदान जी पहले मेरी पूरी बात तो सुन लो मैं आपको यू कहना चाह रहा हूं कि इस गाम में दो चार वाइफाई के टावर लगवा दो यहां सुसरा नहेटी नी चलता टावर लगने से इन इठल्लों की वोट मुझे कैसे मिल जाएगी यूँ बात मेरे समझ में ने आई परदान जी जब तम मेरी बात को समझने की कोशिस करो गे जबी तो समझ मा आवेगी चल समझा बाइ परदान जी जब गाम में वाई-फाई के टावर लग जांगे तो नैट फर-फर चलेंगे सबी ठलवों को हिल्ला मिल जागा फेर वे गता-गत बोट देंगे तमें इरे गाम में टावर लगने सबी नैट फर-फर चलेगा यू बात तो तेरी समझ मागी पर इन इठलो को के काम मिलेगा जो इतने बीजी हो के यह हमें बोट देदेंगे अरी चाची, जब नेट फर फर चलेगा, तो सारे ठलवे मोबाइल पे बीजी हो जाँगे, कोई तो एस्ट्राग्राम पे लग जागा, कोई यूट्यूब पे सोनो टैक की मूवी देखेगा, कोई फेस्बुक चलागेगा, और सारे ठलवे बीजी हो जाँगे, और तमें दु अरे हराम खाने, तन्ने या उल्टी-उल्टी सलाजने मैं पया ठाके, तुझे मैं बढ़ाहूगा, सलाकार मंत्री, रुक जाँ आज बजया है। मिनसान्न पिमारे जोते बिलकुल है। ए मिस्टर मेरी बिना पर्मीशन के मेरे पास आकर क्यों बैठ गए बैठने के लिए मुझे किसी की पर्मीशन की जरूरत नहीं है मैं अपनी मर्जी का माली को जहां मेरा जी करें मैं वहीं बैठ जाओ अरे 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 ये क्या बत्तमीशी है तुमने मेरे पीनेट्स भी छीन लियो और खा भी रहे हो स्टूपिड बैठ तू तो मुझे पीनेट्स खाने के लिए पूछना री थी तो इसलिए मैं ने छीन के खा लिये इसमें के बुरा कर दिया वा जी वा ना जान ना पहचान तू मेरा महमान कोण करा तेरी मेरी जान पिछान ना है जब कल मने तेरी स्कुटी स्टार्ट करी थी तब हो तो की थी तेरी मेरी जान पिछान ए मिस्टर, या तो तुम कोई सर्फ रहे हो, या फिर बिल्कुल पागल हो, जो ऐसी हरकते कर रहे हो अरा कूल डाउन मैडम, कूल डाउन, ना तो मैं सिर्फ रहा हूँ, ना पागल हूँ, मैं तो हैंड सम सा एक स्मार्ट लड़का हूँ हे मिस्टर, लगता है तुम्हें कोई गलत फैमी हो गई है, घर जाकर जड़ा आई ना देख लेना, तुम्हारी गलत तमी दूर हो जाएगी बई बात सुन, मैं तो क्रोडों में एक हूँ, मेरी गल्फेंड बनने के लिए लड़किया लाइन में लगी रहे हैं, पर मैं किसी को गास नहीं गेर था, क्योंकि मैं तो तेरे से प्यार करूँ I love you मेरी जान I love you अच्छा बच्चू, एक ही मुलाकात में बात I love you तक पहुच गई यस तेरी ऐसी की तैसी अरा मर गया अरा तेरी बहन के में, यू मैं कैसा सपना देख रहा था उस लड़की न लात मारी मेरे सपने में, और गिर क्या में सच में यार समीर, उस लड़की में कुछ तो बात I special है जो उसने एक मुलाकात में ही, मेरे दिल में घंती सी बजा दी पता न वो कोण है, कहां की है, कहां रह वै आगे कभी मिलेगी या ना मिलेगी चलो, किसमत में होगा तो जरूर मिलेगी जरूर मिलेगी जरूर मिलेगी कभी मिलेगी जरूर जरूर मिलेगी तानिया जी, तानिया जी, एक मिनट हाँ राजेंद्र जी, बोलो, कुछ काम था आपको मुझसे तानिया जी, आपने मेरी घरवाली से मेरी शिकायत लगवाख है मेरे पर ज़डू बजवाए दी, ये कोई अच्छी बात है क्या आपकी बात को समझो राजेंद्र जी, अगर मैं उस समय लक्षमी भावी से जूट नहीं बोलती न, तो वो मुझसे भी जगडा करती और कॉलिज जाते टाइम में अपना मूर ओफ नहीं करना चाहती थी, इसलिए मैंने उनसे जूट बोल दिया बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया, वा, आपने अपना बचाव करवाणे कातर मेरी फिटनिस कर दादी, आपका तो मूर बढ़े रहा, मेरा तो मूर खराब हो जयाना राजेंद्र जी अगर कॉलिज जादे टाइम मेरा मूर खराब हो जाता तो क्या आपको अच्छा लगता इस पराई शहर में एक आप ही तो है जो मुझे अपना समझ कर मेरा ख्याल रखते है या बात तो आप सोडा अन्य सच कह रही हो और वैसे भी मैं आपको अपनी दूसरी घर वाली समझूँ दूसरी घर वाली मतलब? मेरा मतलब है मैं आपको अपने घर की सदसे ही समझूँ और आप के लिए तो मैं लक्षमी बाई की मार तो क्या उसके आग से चुहे मानने की दवाई भी खा सकूँ मेरे होते हुए आपको किसी बात की टैंसल लेने की कोई जुरत नहीं है आप फुल मोज करो ठीक है जी ठीक है अब हारी ठकी हुई आई हो जैक अतम फ्रेस विरेस हो लो तब तक मैं भी फ्रेस होता हूँ मैं सब समझती हूँ ये राजेंद्र मुझे पर इतना महरबान क्यों है ये बेवकुफ मुझे पर लाइन मारता है मुझे पटाना चाहता है ये भी लेकिन ये नहीं जानता कि मैं भी तान्या राजपूत हूँ आज की ब्रेकिंग न्यूस एक मुस्लिम आशिक ने अपने हिंदू प्रेमी का किया मडल शरीर के किये 35 टुकड़े लाश को गाड़ी की डिगगी में डाल के ले जा रहा था ठिकाने लगाने पुलिस ने क्या किरफतार लड़के का नाम आफ़ताब बताया जा रहा है हिंदू लड़की विद्या को फटायत अपने प्रेम जाल में तीन साल से दोनों रह रहे थे लीविन रिलेशनिशिप में आफ़ताब निवयान में बताया विद्या का दोस्तों के साथ बात करने नहीं आता था उन्ते पसंदू इसलिए सनक में आके उठाया ये कदम जिस हतियार से उसने विद्या के टुकडे टुकडे किये वो हतियार भी पुलिस ने बरामत कर लिया है मिल दें छोड़े से ब्रेक के बाद ये मुसल्मान हमारे देश में रहते हैं और हमारे ही देश का खाकर हम पर घुराते हैं और हमारी हिंदू लड़कियों को अपने जूटे प्रेम जाल में फसा कर उनका पेरहमी से मर्डर कर देते हैं लग जिहाद करने वाले मुसलिमों तुम्हें क्या लगता है हर हिंदू बेटी विद्या की तरह मासूम होती है अगर किसी से प्यार करना जानती है तो अपने दुश्मन का शेरनी की तरह चीर फार करना भी जानती है दान खोल कर सुन लो मुसल्मानों जितनी हिंदू लड़किया तुम्हारे लव जहाद का शिकार हुई है मैं उन सब का तुमसे बदला लोगी मैं कसम खाती हूँ विध्या मैं तुम्हारी मोत का बदला जरू लोगी दस गिराम असुगंधा दस गिराम काले खजूर दस गिराम सफेद मूसली दस गिराम के बताया दस गिराम गोखुरू इन सब का पोडर बना कर दूद के साथ इस्तेमाल करो और मरदाना ताकत बढ़ाओ यू फारमुल से लग रहा यार इसे फारमुले को खाके देखता हूँ मैं बाप बनूगा या नहीं बाई गोविंद जब तक सुमन प्रेगनेंट नहीं होवेगी तब तक अपनी कोई इज़्यत नहीं ए बाई यार गोविंद तेन्यत कती हद्धी कर दी तेन्यत घरतली करना बहार बंदी कर दिया ए बाई ऐसा कैसा काम चलेगा और बाई तेरी घरवाली की सरकारी नोकरी है तू उसके पिच्छा कत्तक निरबर रहेगा अरे यूई तो राड है घरवाली की सरकारी नोकरी है जबी तो ना जान देती हूँ मुझे घर से बाहर मुझे घर के कामों से फुर्सत मिले ही कहां मैं तो सारे दिन वहिया चोका, बर्तन, जाडू कपडे धोना, खाना बनाना नास्ता बनाना बस इसी की सेव मैं लगा रहा हूँ अगर फुर्सत मिले तो मैं भी कहीं घर से बाहर लिखड़ू कुछ हिल्ला देखू और बता करूं तो क्ये करूं भाई तेरी हालत देखके मेरी समझ में सारी कहाणी आगी पठे तू तो पककम पकका जोरू का गुलाम हो लिया भाई तेरा को इलाज नहीं हो सकता अरे बावली पूँच मैं जोरू का गुलाम नहूँ मैं तो पतनी का सेवक हूँ अब देख सुमन जो है अपनी पडोसन के गई है बत लाने गाल बजे करने और मुझे काम बतागी रोटी बना के तयार राखियो और जब वो घरो आवेगी मैं उससे पहले रोटी बना के बिल्गुल तयार रखूँ और जब वो आवेगी जब गर्म-गर्म उसे खोऊँगा तो यू तो पतनी की सेवा हुई इसमें गुलमी की बात है बाई अरे बेटे तू हमें धपल मत प्यावे हमें सब पता तू सुमन भाबी तेटर है और भाबी को देखते है ते तेरी फूकसी से रख जाओ है अरे यू गलत फैमी है तेरी मैं पतनी से ढरनने वाड़ा पती नहीं हूँ अच्छा यू बात है तब एक काम कर तू आज रोट्टी पानी कर टाड़ और तू मेरे गयल तास खेल चल ठीक ऐसी बात है तो आज तास ही खेलते हैं तास खेलो बहुत दिन होगे जा तास की गड़ी ले कहां जाओ हूँ आ कहां जेम मैं ले रहा हूँ लिकार आज आ बाई ले तो बाई यू ले बाई बाट ले बाई ले बाई ले बाई यल्वा पतागेर ले बाई ले बाई जे ले बाई जू ले बाई हाथ होगा मेरा अच्छा ले बाई ये क्या हो रहा है यहां मैं थोड़ी देर के लिए घर से भाहर क्या गई तुमने या जुआ खेलने स्टार्ट कर दिया हम जुआ ना खेलने सुमन हम तो ऐसे ही टाइम पास करने बैठके थे किसने का तुमें यहां पत्ते खेलने को अच्छा तो इस लंगूर के कहने से तुम यहां पत्ते खेलने बैठ गए और मैंने जो तुमें घर का काम बोला था वो किया कपड़े धोए ना जी बरतन माजे ना जी रोटी सबजी बनाई नहीं जी आज नहीं कर पाए हम कुछ भी काम मैं तो सारे काम कर लेता मैं तो रोटी बनाने की भी तयार ही कर रहा था इतने में निकम्मा यू मुकेस आ गया इनने आके मुझे तास खेलने में लगा दिया अज न्यू कैदी रोटी बने निक टाड़ कर इस अडू के बीज से मनने कई बेर मनने करी अरे मैं नी खेलना तास मैं नी खेलना तास पर इसने धींगी से मुझे तास खेलने में लगा दिया और मेरा सारा घर का काम छुटवा दिया अब न्यू बता इसमें मेरी के गलती मेरा कोई कसूर नहीं है जो सारी खता है साले की इसकी है अरे ओ जुट्टो के सरदार क्यों खाम खाम की जुट बोलकर अपनी आपत मेरे सिर्पचा डा रहा बाप भी मैंने न कहीं से तास खेलने कूँ चल ठीक है माल लिया ये जुट बोल रहे है पर तु ये बता कि तु ये तास के पत्ते लेके यहां आया ही क्यूँ तो गलती तेरी है ना तो तु ये तास के पत्ते लेकर आता ना ही ये काम धंदा छोड़कर तास खेलने बैठते मुकेस के बच्चे तु ने यहां आकर मेरे घर के काम में बादा डाली है अम मेरे घर के सारे काम तू ही करेगा वरना तेरे कान काट कर अपने कुट्टे को खिला दूँगी अरे मेरे यार मुकेस ते ने ता मरवा दिया अरे क्यों मरा जा रहा यार मारी यारी खत्तर तो इतना काम निकर सकता मैं तो ये काम रोज करूँ चल ये मस्ता काम ले होजा श्टार्ट अरे यार पढ़ते पढ़ते भूग लग लग यारी एक काम करूँ पहले ढबे बजा के खाना खाया हूँ फेर आके पढ़ूँ परसका गया हूँ यूरा पैसे भी है अरे यार अब इतनी दूर ढबे भे खाना खाना कोन जावे एक काम करूँ गुविन के घर चल के देख्खो महीं खाने पीने का जुगाल कुछ बढ़ूँगा पैसे भी बच जाओंगे और आने जाने का टैम भी बच जाओगा बाई यूटूब पे सर्च करके ताका तो बढ़ाने का यूचूरन तो मन ने बना लिया अब इसका कॉर्स शुरू करता हूँ एक हपते तक लगातार एक चम्मश दूद में गेर के पेने को बताया हकीमिन अब इसे दूद में गेर के एक हपते तक लगातार खाऊंगा और एक हपते बाद सुमन को अपनी पावर दिखाऊंगा और मुझे उम्मीद है अगर भगवान ने चाहा तो इस साल मारे घर में नन्य मुन्य बच्चे की किलकारी जरूर कुण जेगी आज से ही कोर्स स्टार्ट करता हूँ वाँ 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 मज़ा आ गया यार खाना तो आज कुछ मैंने बढ़ा है नहीं एक काम करता हूँ रेस्टोरेंट पेसे जाके दो पलेट चावमीन ले आता हूँ चावमीन सुमन को बहुत पसंद है सुमन की गेल बैठके खाता हूँ अरे भब्बी रात को लिपिष्टिक लगाके कहा जा रही है कहीं कोविंद बाय की गेल गूमने का कुछ प्रोग्राम है या कुछ और मामला है अरे नई नई समीर ऐसी कोई बात नहीं है मैं तो बस ऐसे ही लिपिष्टिक लगाके देख रही थी भाब्बी तम्यू लिपिष्टी क्रीम पोडर क्यू लगाओ भगवान कसम तुम्तो बिना मेकप के गणी सुन्दरो अरे हटो देवर जी जाओ परेकू अम्में इतनी भी सुन्दर नहीं चितनी तुम तारिफ कर रहे हो भाब्बी मैं मजाग नहीं कर रहा बिल्कुल सच बोल रहा हूं तुमना कताई हिरोईन जैसी लगो धार्याग ग्यतो दीपी का पादू कोणी भी फेल है अरे सुनो देवर जी तुम्हें आज खाना खाने के लिए धावे पे जाने की कोई जरूत नहीं है आज तुम मेरे साथ ही खाना खालो गोविन ने बहुत अच्छी चौमिन बनाई है जैसी तेरी च्छा भाब्बी अरे वो बुक्के बिजार बेठे मत तावला खेडा होले आज मैंने घरो न बनाया खाना कुछ भी मैं तो खुद भी चाव में रेश्टोरेंट में जाग लाया हूँ चली करने हसे गोविन मैंने कहा दिया आज समीर मेरे साथी खाना खाएगा मतलम मेरे साथी खाएगा लाओ एक पलेट मुझे दो और एक पलेट समीर को दो दो लह खाली हमने तो न्यूडल रह यार सुमा ने एक बात बता एक पलेट तो तो खान लगी एक प्लेट तो ने इस खागड़ को दे दी मैं खाणा खाणा भंडारे में जाऊंगा भंडारे में जाने की कोई जरुवत नहीं है सुबे की फ्रिज में खिचडी पड़ी है उसे गरम करो और खालो जाओ निकलो यहां से दिमाग खराब कर रखा है काम तो हो गया अब देख्यों कि ट्रेंडिंग में क्या है उसके बात बढ़ाई करोंगे एक और हिंदू लड़की की हत्या एक सरफिरे मुस्लिम आशिक ने अपनी माशुका को चार मंचिर की मारत से नीदे फैक कर जी उसकी हत्या विरोज ने पुलिस को अपने बयान में बताया चार खाल से सल रहाता हमारा फ्रेम प्रसा विदी को मैं जानकारी नहीं थी कि मैं मुस्लिम हूँ बात पता चलने पर हम जोने के बीट अस्पन होने लगी और मन मोटाव इसना बढ़ गया कि मश्बूरी में मुझे उसकी हत्या करने पड़ी ये मामला लव जिहाद का बताया जा रहा है फिरोज को पुलिस ने भेजा है 14 दिन की नाए खिरासन पे बिर दे छोड़े से ब्रेक की बार फिर एक और लड़की का मर्डर हम हिंदू लड़कियों की जान इतनी सस्ती हो गई क्या जो प्यार का धोखा दे कर कोई भी साला इतनी आसानी से ले लेगा विद्या और विधी जैसी मारे जाने वाली हर एक हिंदू लड़की की मोत का हिसाब चुकाऊंगी मैं मैं लूँगी बदला और मेरा पहला शिकार होगा सलीम इस कुत्ते को फोन मिलाती है मैं भी अच्छी हूँ और क्या कर रहे थे मैं तो स्टडी कर रहा था आप सुनाओ तानिया जी आज कैसे याद आगे हमारी आपको अच्छा मुझे एक बात पूछनी थी क्या तुम मुझसे सच में प्यार करते हो अरे तानिया तुमने तो मेरे दिल की बात कह दी मैं तो तुम पे दिलो जान से फिदा हूँ तो फिर तुम एक काम करो मुझे काली पाहडी पर अभी के अभी मिलो ठीक है? बिलकुल आप आजाओ मैं आपको वहीं मिलूँगा ओके बाई, सी यू देयर बाई ये जहर में बुझा हुआ खंजर एक जग्य में अस पुट्टे की जान ले लेगा अरे कहां रहे गई मेरी चान क्यों तड़ पारी है आओ मेरी जान आओ हुजूर आते आते कितनी देर कर दी सलीम तु मेरे साथ कॉलेज में पढ़ते हो और मुझे हमेशा मोहबत बरी नजरों से देखते हो क्या तु मुझे सच में मोहबत करते हो हाँ तानिया मैं तुमसे बहुत मोहबत करता हूँ और तुम्हें दिल जान से चाहता हूँ मैं तुमारी नजरों की भाशा मुझ पहले ही पढ़ चुकी हूँ इसलिए मैंने तुम्हारी खामोश महबत का जवाब देने के लिए यहां एकांत में बुलाया है इसका मतलब मेरे प्यार का दिया तुम्हारे दिल में भी जल रहा है मेरे दिल में दिया नहीं जल रहा है कुटे आज मैं तेरा दिया बुझाओंगी कैसी बात कर दी तानिया तुमने ये फितूर तुमारे दिमाग में आखिर कैसे आ गया यार वो आफताफ तो एक सन की आशिक था तभी तो उसने इतना घिनो ना परात किया हर मुसल्मान लड़का आफताफ की तरह सन की आशिक और मकार नहीं होता तुम सब मुसल्मान जेहादी हो मैं तुम्हारा शिकार नहीं बनूगी मैं तेरा शिकार करके विद्धिया की मौत का बन ला लोगी तानिया पागल होगा यह तुम तानिया नहीं तानिया नहीं मैंने सलीम को मार डाला मैंने विद्धिया तेरी मौत का बदला ले लिया आज के बाद यह तानिया बनेगी समन्ना ताकि इन जिहादियों को अपने प्रेम जाल में फसाना असान हो जाए अब मैं इन मुस्लिम जिहादियों को अपने जूठे प्रेम जाल में फसाऊंगी और पिर इने जन्मम तक पोचाऊंगी मेरा टारगेट वन गुआ समाप अब देखती हूँ कौन जिहादी मुल्ला बनेगा मेरा टारगेट तू मन हुआ मगन ऐसी लागी लगन गुझे में खुल जाएगी भाई यह 500 रुपे का पेट्रोल डाल दो अरे सोनू मेडम की स्कूटी में 500 रुपे का टेल डालो लाओ मेडम 500 रुपे दो लाओ भाई अपना बारकोड दो मैं पेटियम करती हूँ मेरे पास डेना पड़ेगा इंडिया cashless बन चुका है यह डिजीटल इंडिया है मैं पेटियम से ही पे करूँगा अगर आपको पेमेंट लेनी है तो बारकोड लाओ वरना मैं ऐसे ही जा रही हूँ अरे मेडम ऐसे कैसे चली जाओगी मैं जाने ही नहीं दूँगा भी या तुम लोग हम कस्टमर्स को पागल समझते हो क्या गलती तो तुम्हारी है बारकोड तुम दे नहीं रहे हो मेडम आप जो चाहे वो करो पर अपना मूड खराम मत करो आप जाओ मैं दे दूँगा आपके पेटरोल के पैसे ये किस किसम का लड़का है उस दिन भी पहली मुलाकात में मेरी मदद करके चला गया था ये और आज भी याँ पेटरोल पंपर मेरी मदद करने के लिए तयार है मेरे पेटरोल के पैसे देने को कह रहा है आखिर क्या रिष्टा है इस लड़के से मेरा जो ये बार-बार मेरी मदद करने के लिए सामने आ जाता है अरे मैडम क्या सोच रही हो आप जाओ ना मैं दे दूँ आपके पैट्रोल के पैसे ओके थैंक्यू सो मच एक दूजे में खो जाएंगे मन हुआ मनन ऐसी लागे कितल रुपे थे मैडम के 500 रुपे जाए 500 रुपे का मेरी में केर पैट्रोल 1000 रुपे दे दूँ ठीक है कितल रुपे जाएंगे मेरा तेरे लिए हम दोनों का जन्म हुआ एक दूजे के लिए खुले आत्मा के नीचे दो प्रेमी प्रेम धुन गाएंगे प्रेम धुन अब के दिक्कत होगी मेडम मुझे तुमसे कुछ पूछना है चलो पूछ ले ना अगर बुरा ना मननो तो एक बात कहूं बोलो ये पारिदा हटा दो जरा मुखेडा दिखा दो हम सिद्धे सादे बालक है लफंडर नहीं और हम हटे कटे छोरे हैं कोई बंदर नहीं मेरा तेरे लिए हम दोनों का जनम हुआ एक दूझे के लिए खुले आत्मा गया नीचे दो प्रेमी प्रेम धुन गाएंगे प्रेम धुन गाएंगे तू वही है ना जिसकी मनने स्कुटी स्टार्ट कराए थी हाँ आज हमारी दुबारा से मुलाकात हुई है तो दोनों का इंट्रोडेक्शन हो जा मैं तमन्ना कुरेशी राजकिय महाविद्याले की स्टूडेंट हूँ मैं समीर मेहा नैनबाग में सिविल इंजिनेर का कोर्स कर रहा हूँ एक बात बताओ हमारा यहां दोबारा से इस तरह से मिलना महज एक इत्तिफाक है या कोई और बात है बैस बात का तो अल्ला गुपता होगा तुम मुस्लिम हो हाँ अच्या ये मुस्लिम है तभी तो इतनी होश्यारी दिखा रहा है जो बार-बार मेरे रास्ते में आ रहा है तुम ना तो मुझे जानते हो और ना ही पहचानते हो फिर भी दो बार मेरी हेल्प की क्यों इंसानियत के नात्ते तुम्हें help की जरूरत थी मैंने कर दी के फरक पड़ गया बताओ help करने के लिए thanks तुम मुझे अपना paytm नंबर दो मैं पैसे transfer कर देती हूँ अरे नहीं नहीं रहने दो कोई जरूरत नहीं पैसे transfer करने की नहीं नहीं मैं तुमारे पैसे नहीं रख सकती मैं paytm करूंगी तुम अपना नंबर बताओ ओहो मेरे पैसे लुटाना चामाँ तो लिख ले नंबर डबलेट फाइफ वन सेवनेट नाइन वन एट सिक्स चेक करो आ गए होंगे आ तो गए भई वैसे तुम बहुत helpful हो समीर स्मार्ट भी हो तुम्हारी दो-चार girlfriend तो जरूर होंगी एक भी girlfriend ना मेरी तो अगर तुम चाहों तो बन सकती हो ओहो ये Muslim पिल्ला मुझे impress करके मुझे फसाना चाह रहा है ये मुझे क्या फसाएगा मैं ही से अपने जूटे फ्रेंजाल में फसाऊंगी और अगला मर्डर इसी का करूँगी साना क्या सोच भी हो मेडम? बताओ न मैं इस बारे में शाम को बात करती हूँ ओके? ये मेरा प्रसनल नंबर है बाई सालो तुम सारे खटमलों की आज ऐसी तैसी कर दूँगा तुम ने मेरा एक लिटर खून चूस लिया परदान जी इन बिचारे खटमलों का पिछा छोड़ दो खेत पर नहीं जाना आज या इन बिचारों को जान से मार की छोड़ दोगे इनने बिचारा बता रही है ये साले पक्के हरामी है रात कू सोन नहीं देते खाट पे लोडते इन्यक्शन सा लगा दे हैं आज मैंने जानते मारूंगा अजी तम क्यों ही रान ओरे इन खटमलों के पिछे तम खेत पर चले जाओ खटमल मैं जाड़ लोग इला दे उलाठी परधान जी राम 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 अरे जगोई अब के लेन आया यहां लेन दिमाग चाटन आवे यहां और इसा काम धन्द है कुछ के समस्या है बाई जल्दी बता मेरे लेक कोई हेल्प करने वाली होगी तो जरूर करूँगा जी परधान जी मैं इसलियो ही तो थारे दोरा आया हूँ तम गाओं के परधान हो गाओं की समस्या का समाधान करना थारा फरज है समस्या यू है परधान जी मेरे ताउ के एक ही लड़का है और उसके मत्थे में एक ही आँख है इसलियो उसका भिया नहीं हो रहा जी एक हपते पहले एक आदमी रिष्टा लेका आया था और उसने नू कही थी अपने लड़के का आँख लगवाओ दूसरी तो मैं इसका रिष्टा कर दूँआ लड़की वाले की बात बिलकुल सही है लगवाओ अपने लड़के का आँख यूई तो समस्चा है परधान जी सारे बजारों में धक्के खा लिये कही आँख ही नहीं मिलरी तम इस गाओं के परधान हो तम अपनी एक आँख करवायके मेरे भाई के गिरवा दो उसका भिया हो जागा रहे तु पावली पूष्ट ना है मैं अपनी आख तेरे ताहू के लड़के क्यों लगवादू देखो परधान जी तम नटो मतना एक आँख तो तम्हें देनी पड़ेगी देखो मैं पिलास भी गैल लाया और आम तो काड़ लूँगा मेरे सुसरे टल जा परेकूं मुझे लग रहा तु बावला हो गया दिखे रहुषा मारी एशके लाठी तेरा माका टल जा आन्नी तोड़ दूँगी तेरी करवट चाची चै तु मेरी करवट तोड़ चै तु मेरा सिरफोड एक आख तो परधान जी की मैं आज काड़ कही म लाओ परधान जी नखरा मत दिखाओ आख लिखड़ वाओ अरे मेरे सुसरे सचमा ही बावला अगे दिखा तु तो परधान जी रुको परधान जी आजा मैं दोंगी तु जाँ अरे तो लगा ही न इसके ले आख तु अरे दूसरा भी न लगा अब के लगा हे भगवान जी हे यम्राज जी आज कल आप ठली क्यों बैठे हो आपके ठली बैठने से मेरा तो धंदा घणा मंदा हो लिया हे भगवान जैसा आपने धर्ती पे कात्तक की बिमारी भेजी दी न ऐसा ही धर्ती पे कोई खतरनाक सा वाइरस भेज दो क्योंकि धर्ती पे पापयों की संख्या घणी बढ़ लिये इन पापयों की संख्या घटाओ और मेरा धंदा चलवो बोलो प्राण पखेरू हरने वाले यम्राज भगवान की जै लक्षमी बाई के फर्जी रिष्टेदार आज तुम मेरा सारा अगला पिछला इसाब कर दे नहीं तो मेरे रूम को खली करकर मेरे घर से निकल जा ए के कर रहा उचण जा लेब जमाई बाबु तेरी तो बात मानने पड़ेगी जरूर उचण जांगे हम तो रे ओ बहरे भट मम्मा ससूर मैं तेरे ता उचलने की नहीं कहा रहा हूँ मैं तेरे ता अपने किराई की मांग कर रहा था ए के कह रहा तो सांग कर रहा था रे जखो ही तो सांग करता करल लगया रे ओ बहरे तु मेरे दिमाग की दही क्यों कर रहा और ये कान खोलके मेरी बाप को नहीं सुनता हूँ यह तो तु मेरा किराया दे दे नहीं तो मैं तेरी किर्नी बेज के अपना किराया वसूल कर लूँगा मेरा गुस्सा बहुत कतरनाक है समझ गया नहीं तू रैस जमाई बाबू तू किराया की जिनता मत करे अभी मेरा धंदा मंदा चल रहा जैसे ही मेरा धंदा चलन लगेगा मुझे कमाई होल लगेगी और मैं तेरा पिछला किराया भी और अगे का एक साल का एडवांस भी जोडे मैं भरकेर तेरी थूंत पर मार दूँआ अरे मामा जनेश्वर तू भी इस धर्ती का गणा अजीब प्राणी है तन्वे मामा आज तक नहीं भुताया तेरा के दंदा है और तेरा के कारोबार है एए के केरा गटी में कुटिया बिमार है रे जब कुतिया भी मार है तो किसी धोरों के डाक्टर को दिखा मुझे क्यों बता रहा है अरे तेरी फुपी को दिखा दू दिल्ली का जंतर मंतर बैरे भट मैं कुतिया की बात नहीं कर रहा हूं मैं तेरे ते नू पूछ रहा हूं तेरा के कारोबार है अच्छा तू कारोबार को भूज रहा बेटे मन्न सम्षान घाट के बाहर अंतिम संचकार का समान बेचने की दुकान खोल रखी और मेरा सुसरा आज काल कोई मरी नी रहा इसलिए मेरा धंदा घणा मंदा चल रहा है हाँ जमाई बाबू तू भी मेरी गयल हम राज भगवान की प्रार्थना कर अक जादे ते जादे लोग मरें और मेरा गल्ला भरें रे तेरी बहान का मारू डेंजर आदमी तू तो भोत खतराक आदमी है यार तेरे दोरे खड़ा रहना तो खतरे तक खाली नहीं है जलू मतो मैं तेरी दोर तू मेरे दोर हम साथ निभाएंगे हम साथ निभाएंगे यार समीर वो ता मनना तो तुझे मुसलमान समझ बैठी यार पर तन्य भी उसे ज्ञूट बोल दिया तू मुसलमान है यू तो यार तन्य उसे दोक्त भख दिया अरा श्यानो समाणों नो कही है महबत ओर जंग मैं सब कुछ जाईज़ちょっと अगर उँ मुझे मुसलमान समझ के मेरी गल्फेंड बन जाओगी तो के दिक्कत है कुछ दिन बाद उसे अपनी सच्चाए बताए दुआं बाकी जो किस्मत महोगा देख लेंगे आखिर कार एक और लव जिहादी मुल्ला मेरा शिकार बनने के लिए मुझे मिल ही गया वो इस्टूपिड मुझे मुसलिम लड़की समझ कर मेरे प्यार के जाल में फस ही गया समझो जिस तरह ये मुसलिम लड़के हिंदू लड़कियों को अपने प्यार में फसा कर धोका देते हैं और पिर उनका मर्डर कर देते हैं अब मैं भी उसी तरह इन लव जिहादियों को अपने जूटे प्यार के जाल में फसा कर इन्हें कुत्ते की मौत मारूंगी और विध्या जैसी मासून लड़कों की मोत का पदला लूंगी मेरा अगला शिकार होगा वो लव जिहादी समीर किसका फोन है अन्नो नमबर है चलो देखूँ हेलो कोन मैं तमन्ना बोल रही हूँ समीर स्कूटी वाली अरे तुमारी कोयल जैसी एवास सुनने के लिए तो मैं बेताब था अर तुमारा खुदी फोन आ गया बही मुझे तो बहुत खुशी हो ये इमान से अच्छा जी तो तुम मेरी कॉल का वेट कर रहे थे तो तुम्हे यकीन था कि मैं कॉल करूंगी हाँ मुझे तो 100% यकीन था क्योंकि तुम जैसी प्यारी मानदा लड़की कभी जूट बोली नहीं सकती तुम भी कम नहीं हो समीर तुम लड़कियों का दिल जीतने का हुनद जानते हो सच कहूँ तुमने मेरा दिल भी जीत लिया अरे बिट्टे लग या ती दिसनले पर तो फिर अब क्या करना था मनना जी क्या तुम्हें मेरी गलफ्रैंड बनना मनजूर है हाँ बिल्कुल इस बारे में हम बाकी बाते मिलकर करेंगे तुम मुझे कल काली पाड़ी के पास आकर मिलना ओके जी ओके ठीक है तो कल सुबा मिलते हैं गुड नाइट गुड नाइट बाइ बेटे मज़्या गे साले जिहादी कल तेरा खेल खतम खुदा की खुदाई भी कितनी निराली है न तमन्ना देख उसने हम दुन्नों अजनब्यों को कैसे एक दूसरे के नजदिक ला दिया बोले बेटे जितना तुझे खुशोन है अल्ला ने तुमें मेरे प्यार में ही तो मर मिटने के लिए इस दुनिया में भेजा है समीर अब तुम बचकर निकल नहीं पाओगे मेरे प्यार के बंधन से मैं तेरे प्यार के बंधन से निकलना भी नहीं चाहता मैं तो तेरे प्यार में जान लुटा देना चाहता हूं तमन्ना I love you I love you too मैं साथ निभाएंगे सानी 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 मैं आरना बिन तेरे मेरी जान मेरा सुना मेरा सुना है जान मेरे जीवन की बाहर तुम गोरी बन गई मेरे जीवन की बाहर तुम गोरी बन गई मैं सारी की सारी पिया बस हूँ तुम्हारी मैं सारी की सारी पिया बस हूँ तुम्हारी तेरे बिन ओ साजन मेरा कुछ भी तो नहीं तेरे बिन ओ साजन मेरा कुछ भी तो नहीं करूं तूट कर प्यार कभी ना जजबातों से खेलूं तेरी बलाए ओसा जन मैं अपने ओपर ले लूं तेरी बलाए ओसा जन मैं अपने ओपर ले लूं तेरे सर की कसम सुनो मेरे सनम मैं तो तेरे सर की कसम सुनो मेरे सनम मैं तो तेरे लिए आया मेरी मनजिल है तू ही रब से भी ज़्यादा साचन तुमको चाहूं मैं कदम कदम पर गोरी तेरा साथ निभाओं मैं सासों की डोरी तूटे पर साथ तेरा ना झूटे कुछ भी ना है और मेरी चाहत है यही कंदी कंदी कर दो कर दो यह क्या पोडरसा मिला के पिया तुमने दूद में? कहीं मुझसे तंगा कर जहर तो नहीं खा लिया? एक बात मेरी भी सुल लो, चाहे तुम जहर खाओ, चाहे बिजली के तार पकड़ लो, मुझसे छुटकारा नहीं मिलेगा, आई बात समझ में? रे भागवान तु क्यों घवरारी? मैं इतना बुजदिल नहीं हूँ, जो जहर खाओंगा, मने तो पावर बढ़ाने की देशी दवाई खाई है, पिछले एक हपते से खा रहा हूं मैं इसे? अच्छा, क्या फाइदा होगा इस देशी दवाई से? यू देशी दवाई मेरी कमजोरी दूर करेगी, और तेरी गोद्दी भरेगी, भगवान ने चाहितो इसका मतलब ये हुआ कि तुमें भी मेरी सूनी गोद भरने की चुन्ता है, तुम भी बाप बनने की कोशिस में लगे हुए हो और नहीं तो क्या? आज मेरी दवाई का कोर्स पूरा हो गया, आज देखवा इस दवाई का रिजल्ट, तुझे हमें बोलो बतलाए भी दस दिन होगे आज जी भर के कसर पूरी काट देंगे, तो तुम भी देगी मेरे साथ अरे रुको जरा, सबर तो करो, मैं नहा के आती हूँ हाँ, यू बढ़िया रहेगा, चल नहा के आ असुन हाँ जी हलका सा मेकप भी कर लिये, और थोड़ा सा पर्फ्यूम भी लगा लिये जो दोरा तो ये करंट दो गणा हो जाए अच्छा ठीक है हे भगवान आज तो कर दिये मारी मुराद पूरी तानिया मेरे प्यार का उफार ठुकरा कर किसी और कभूतर गयालकुटर को कर रही है उसे इस हरकत का जवाब तो जरूर देना पड़ेगा शंकर मुझे इस तरह बीच रास्ने में रोकने का क्या मतलब है मतलब तुझे पता है तानिया तु जानती है मैं तुससे कितना प्यार करता हूँ मेरा प्यार तो तुने एक्सेप्ट किया नहीं और मेरे गाउं जाते ही मेरी पीट पीछे तुने उस हीरो के साथ लग इस्टोरी शुरू करती तुम गलत समझे हो शंकर ऐसा कुछ भी नहीं है जैसे तुम समझ रहे हो मैं गलत क्यों समझ रहा हूँ मैंने तुम दोनें का कल गले लगते आपस में देखा है कान खोल कर सुन लो तानिया सुनाए मैं तेरी पर्सनल प्रोपर्टी नहीं हूँ जो तु मुझ पर इतना हक जता रहा है अगर आज के बाद तुने मुझसे बात करने की भी कोशिश की तो मैं तेरा मुर्डर कर दूँगी साली तुरी ने संकर की गर्दन पर खंजर रखा अब लेक्ना मैं तेरे साथ क्या करता हूँ अगर मैंने भी तेरी इज़त के चीथड़े चीथड़े ना उडाती ना तो मेरा नाम भी संकर अभ्ण पात कि रुड़े लाए अब दो कि अज़े प्रॉब उट प्रॉब व्रॉब व्रॉब प्रॉब अज़ तो प्रॉब व्रॉब व्रॉब हालो, हाँ भैया भैया, आप ओल्रेडी मेरी स्टड़ी पर इतना जादा खर्च कर रहे हैं, फिर इस साल मेरा बड़ी क्यों मनाना चाहते हैं? नई मैं इस साल अपना बड़ी नई मनाऊंगी, हाँ मुझे मालूम है परसो मेरा जनम दिन है, पर नई इस साल में अपना बड़ी नई मनाऊंगी, मैं तो बस गरीब बच्चों को चॉकलेट्स बाटूँगी, यही मेरा बड़ी सेलिब्रेशन होगा अच्छा, तो इसका परसो को जनम दिन है, चलो यू बड़ी आखावर मिलगी समीर का मतलब होता है ठंडी हवा का जोका, और ठंडी हवा का जोका कब आ जाए, कब चला जाए, किसी को कुछ पता ने चलता मेरी जान और सुनाओ जाने मन, कैसी हो तुम मैं तो फिट फोर हूँ, लेकिन जब से तुम मेरे वोईफ्रेंट बनने हो ना, तब से इमान से रातों में नीन नहीं आती मुझे हर समय बस तुम्हारा ही ख्याल रहता है अरे अपना भी यूई हाल है, साली रातों की नीन उटगी और पढ़ाई में मन मी नहीं लगता, इस से तो बिना गलफ्रेंट के ही ठीक था हाँ गोविंद, एक्सिडेंट हो गया, किसका? इस समय इस मुल्ले को मारने का बहुत ही अच्छा मोका है क्योंकि इसका ध्यान दूसरी तरफ है मैं अब भी इसका मर्डर करके इसकी लाश को खाई में फैक देती हूँ गोविंद भईया, तुम चिंदा मर करो मैं अभी मुकेस को जाकर अपना बलड दे रहू मेरे दो-चार बोतल बलड देने से मुकेस की जान बचती है मेरे लिए इससे बड़ापन का काम और क्या होगा यार तमन्ना, एक एमर्जंसी आगी मुझे होस्पिटल जाना पड़ेगा अब घायल को बलड देने के लिए आज तो बचकर निकल गया मेरे हाथों से एमन हूस लेकिन कब तक बचेगा अपनी मौट से एक ना एक दिन तो मैं इसे मारूंगी ज़रू अरे या साड़े ग्यारा बजगे तमन्ना का बड़े भी है उसके लिए डायमेंड की रिंग लेनी है एक काम करू फिलिप कार्ट पर देखू हाँ यूरी ओन्लाइन बुक करदू ले भाई अंगो ठीटो खरीद दी गई अब एक काम करू तमन्ना को फोन कर लू ओ समीर का फोन हेलो अरे कैसी हो मेरी जान आइम फाइन तुम बताओ हाँ मैं भी एक तम फिट फोर हूँ तमन्ना आज संडे हैं आज हम दोनों लंच एक साथ करेंगे होटल सुमन पहलेस में अच्छा वैसे किस खुशी में तुम मुझे पार्टी दे रहे हो आज का दिन मेरे लिए बड़ा इस पेसल है तमन्ना तुम दो फैर दो बजे होटल सुमन पहलेस कमरा नम्मर एक सोनो में पहुच जाना महां पहुच कर तुम्हें इस पार्टी का असली करन पता चल जाएगा ओके बाई प्यार में केक्के ड्रामे करने पड़े हैं साले जिहादी आज तु जिन्दा नहीं बचेगा तमन्ना जब आजाओगी तो अपने बड़े की तयारी देकर चोंग जाओगी और आज मोका मिलता ही मैं उसे अपनी सारी सच्चा ही बता दूँआ मैं उसे साफ साफ बता दूआ कि मैं मुसलमान नहीं हिंदू हूँ बई जब मेरे से वो इतना सच्चा प्यार कर रहे है तो उसे मैं अब दोख के मेरे रखना चाथता ये सब क्या है समीर ये तुम्हारा बड़े के और आज हम दोनों मिलके तुम्हारा बड़े सेलिविरेट करेंगे बताओ कैसा लगा मेरे सर्प्राइज आज मेरा बड़े है समीर ये मैंने तो तुम्हें नहीं बताया फिर तुम्हें कैसे पता चला अपने बड़्डे के बारे हैं तुमने तो मुझे नहीं बताया लेकिन मुझे फिर भी पता चल गया कि आज मेरी तबन्ना का बड़्डे है इसे ही तो सच्चा प्यार कहा है इसे मेरे बड़्डे की जानकरी मिली कहां से कहीं इसको मेरी सच्चाई के बारे में पता तो नहीं चल गया कमी तुम सच बताओ तुम्हें मेरे बर्ड़े के बारे में कैसे पता चला अरे यार परसो जब तू अपने भाई सा फोन पर बात करी थी न बर्ड़े की तो मैंने तुम्हारी सारी बात सुन ली थी हो अच्छा तो तुम्हें मेरी बात सुनकर मेरे बर्ड़े का पता चला और क्या-क्या पता है तुम्हें मेरे बारे में मैं तुम्हारे बारे में कुछ जादर नहीं जानता बस मुझे तो इतना पता है तुम मेरी तमन्ना हो और तुम मेरे दिल की धड़कन में बसी हो चलो बात वात बात में करेंगे पहले तुम केक काटो तेरे चुंटे प्यार का जादू मुझ पर चलने वाला नहीं है जेहादी मैं विद्या या विदी नहीं हूँ जिसे तु प्यार के जाल में फसा कर आसानी से मार डालेगा मैं तान्या हूँ, तान्या राजपूत मैं आज तुझे ही मार डालूगी दिलीवरी बोई आजा बही आजा अंदर गेट खुल रहा है समीर कोन है हाँ भईया मैं हूँ अच्छा भाई थेंक्यू है तमन्ना, बैठो न ये लो, तुम्हारा बड़े गिफ्ट क्या है इसमें? खुद खोल कर देखलो, तुम्हें पता चल जाएगा ताइमन रिंग, समेर ये तो बहुत महंगी होगी यू रिंग चाहे कितनी भी महंगी हो पर तेरी एक इसमाइल के आगए, इसकी कीमत जीरो है हाँ? ये किस टाइप का मुसल्मान लड़का है? कहीं ये, रियल में तो मुझसे प्यार नहीं करता नहीं, नहीं मुसल्मान लड़के कभी हिंदू लड़कों से प्यार नहीं कर सकते ये तो जेहादी है, इने तो मार देना ही भेतर है अरे क्या सोचने लगी मेरी जान आओ न केक काटते हैं तू साथ चलना मेरे ऐसे जैसे हो मेरी परचाई मैं तेरी दोर तू मेरी दोर हम साथ निभाएंगे हम साथ निभाएंगे अजी रवी भाई साथ आपकी बहन तान्या को तो मैं किरायदार नी मानता ही नी मैं तो उसे अपनी घरवाई दभी जाद माननूं हर परकार तक्याल रखून का भाई साथ हमारी तान्या की वज़े से तुम्हे कोई प्रोब्लम तो नी होती अजी कैसी बात कर रहे है भाई साथ आपकी बहन तो बहुत बढ़िया एकदम रसमलाई जैसी वा मुझे क्या परिशान करेगी है अरे भाईया आखिरकार आज आप आही गए आना के था तेरी भाब्बी ने जबर जस्ती वेज्जा तेरा जनम दिने ना तेरी भाब्बी ने खाने पीने का बहुत सारा समान वेज्जा और घर का देसी गी भी देशिघी भैसाब देशिघी देखो तो मुझे सद्या बीट गी दरशन तो कराओ थोड़े से भाज़ी भैसाब लो देखो कैसा हो देशिघी दिखाओ दिक्षाओ क्या भाई साब कड़ो आहा हाहा दिखा तो पहले आया है पर निवे प्याक रख्या जिसके खिंड़ना यो आहाहा ठीके यह है देख देशी घी आहाहा मजा है आहाहा ऐसा जीकर है इसे एक घूंट में पी जाओ पर मेरा हाजमा खराब हो जादा कुट्टो को घी अजमनी होता ना हाहा हाहा अच्छा भाईया आप मेरी तरफ से इसके लिए भावी को थैंक यू बोला ठीक है अच्छा जी दुन्नों बैण भाईया तम बैटका बात करो मैं फेर का हूँआ देशी घी के प्राम्ठे खान ठीक है तानिया आज तेरा बड़े है तेरी यहां खेर ख़बर लेने के लिए तो मैं आ गया पर लेकिन तेरे लिए कोई गिफ्ट ने लाया कोई बात ने भाईया ये ले मेरा क्रेडिट काड रख ले और जितनी तुझे तुझे शोपिंग करनी उतनी जी बरगे शोपिंग कर लेना और मेरी तरब से यही बड़े गिफ्ट होगा थैंक्यू भाईया आप कितने अच्छे हैं कितना खयाल रखते हैं मेरा तुझे यहां रहके पढ़ाई करने में कोई प्रूबलम हो तो मुझे फोन कर देना ठीक है भाईया अगर जरूत पड़ी तो जरूर करूंगी अच्छा भाईया ठीक है तो मैं चलता हूँ अरे अरे भाईया अप ही कहां जा रहे हैं आप कुछ खाके फिर जाना अभी मैं आपके लिए गर्म गर्म खाना बनाओंगी मैंने अभी अभी अपने दोस्त के आँ खाना खाया था भोख होती तो मैं जरूर खाता अच्छा मैं चलता मैं लाग कोशिश करने के बाद भी समीर का मर्डर नहीं कर पा रही हूँ ना जाने क्यूं वो हर बार मेरे हाथों मरने से बच जाता है कैसे मरेगा वो जहादी योगेंदर येस योगेंदर ही अब समीर का मर्डर करेगा जिस दिन से उसने कॉलिट छोड़ा था उसी दिन से क्राइम करना शुरू कर दिया था और वो आज शहर का हिस्ट्री शीटर बन चुका है हाँ अब मैं योगेंदर को ही समीर के मर्डर की सुपारी दूँगी मेरे पास उसका पर्सनल अंबर भी है हेलो हेलो जी मेरी बात योगेंदर जी से हो रही है हाँ मैं गैंगिश्टर योगेंदर बोल रहा हूँ तुम कोन बोल रही हो जी मैं तानिया बात कर रही हूँ आप मुझे जानते हैं हम दोनों एक ही कॉलीज में पढ़ते थे मैं तो अबी भी स्टडी कर रही हूँ और आप कॉलिज छोड़कर गेंगस्टर बन गए पहचाना आपने? याद आया आपको? हाँ तानिया पहचान लिया बोलो क्या काम पढ़ गया मुझसे कॉलिज में कोई लड़का परिसान कर रहा है क्या? मुझसे बोलो साले के हाथ पाऊं तुड़वा दूगा अरे नहीं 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 हाथ पेर नहीं तुड़वाने मुझे एक मुस्लिम जिहादी का मर्डर करवाना है कर पाओगे? हाँ बिल्कुल करेंगे मेरा तो काम यही है सुपारी लेके मर्डर करना मगर इस काम के पांच लाख रुपे लगेंगे मैं तुमारी कॉलिज की फ्रेंड हूँ मुझसे भी पांच लाख लोगे? मैं तो नहीं दे पाऊंगी पांच लाख मैं तुम्हें पचास हजार दोगी तानिया चलो तुम्हारा ये काम हम पचास हजार में ही करेंगे ओके मैं कल ही तुम्हें एटियम से निकाल कर पैसे देती हूँ लेकिन तुम्हें ये मर्डर कल ही करना है कल दुफैर बारा बजे काली पहडी के पास तैयार मिलना मैं उस लड़के को वहां लेकर आजाऊंगी तुम उसे मार देना और मुझसे पैसे ले लेना ठीक है मैं कल अपने सूटरों को लेकर काली पहली पर पहुच जाऊंगा और तुम उस लड़के को वहां लेकर आजाना तुम्हारा काम हो जाएगा अब देखती हूँ जिहादी, तु कैसे बचेगा अपनी मोट से अभी इसे कॉल करती हूँ हलो समीर, क्या कर रहे थे? कुछ नहीं पढ़ाय कर रहा था, और तुम्हें याद कर रहा था? मुझे भी तुम्हारी बहुत याद आ रही है, ना जाने क्यों तुमसे मिलने के लिए दिल तडप रहा है अभी आ जाओं, तुम कहो तो हरे नहीं, नहीं, अभी नहीं, हम कल मिलेंगे तो कल दुफैर बारा बजे काली पहाडी पर आ जाना मैं तुम्हें एक सर्प्राइज देना चाहती हूँ ओके डारलिंग, तुम्हारा हुकुम सिर्माथे पर, मैं कल ठीक टाइम पर काली पाडी पर पोच जाओंगा ओके बाई, गुड नाइट गुड नाइट, बाई अरे यार मजा गया बेटे समीर, आज रात और सोले तुछ चैन की नीद फिर कल पढ़ा जाएगा तेरा, बिस्मिल्ला अरे क्या उल्टा उल्टा खालिया, कैसा उल्टी कर रही है अरे ये उल्टी उल्टा सिधा खाने से रही है अरे बुद्धु, ये तो गुड नीउज है, गुड नीउज तुम बाप बनने वाले हो मैं पापा बनने वाला हूँ अरे आप मज़े आगे मज़े इसका मतलब देश्वी पारमुला काम कर गया बई सुमन, अब तो तुम मुझे पती का दर्दया देगी न, मुझे प्यार भी करेगी मेरे आदेश का पालन भी करेगी हाँ बाबा चल तो पैर छूप अरे तो घुटने हैं पंजे छूप पुत्रवती भाव वर मुझे बैंपन सेड़र से लगी भाव मुझे भॉझे मुझे रपा वरम मुझे, कर दो तो झाल झाल अरे योगिंदर अब तक क्यों नहीं पोचा, कहीं वो भूल तो नहीं गया, फोन करती हूँ उसे हेलो, योगिंदर जी, मैं काली पाड़ी के पीछे पोच गई हूँ, आप कहा हैं? तानिया तुम्हें आज मडर का पिलान कैंसिल करना पड़ेगा, मेरे सूटरों को पुलिस ने पकल दिया है, तुम्हारा ये काम किशी ओर दिन करेंगी, ओके? ओ शिट, लगता है इस जिहादी को मुझे ही मारना पड़ेगा, इतनी सुन्दर लड़की ने, इतनी खुबसूरत वादियों में, अपने प्रेमी को, कौन सा सर्प्राइज देने के लिए बुलाया है, जल्दी बता दो मेरी जान, सर्प्राइज? ओ हाँ हाँ सर्प्राइज, मैं दूंगी तुम्हें एक सर्प्राइज, लेकिन अभी मुझे बहुत जोरो की भूग लगी है, चलो न यहां से वापस चलते हैं इतनी जल्दी जाने की क्या जरूत है तमन्ना, इतनी सुन्दर वादियों में, इतनी सुकून भरी तनहाई में, हम दो प्रेमी मोजूद हैं, कुछ देर बैठो न, प्यार की दो-चार बात्ते करेंगे, लेकिन मुझे बहुत जोरो की भूग लगी है रुको, मैं तुम्हारी भूग का कुछ जुगार करता हूँ, यहां से कुछ दूरी पर दुकान है, मैं वहां से तुम्हारे लिए कुछ खाने पीने का समान लाता हूँ, तुम पांच मिंड मेरा यही वेट करो, मैं अभी गया, अभी आया ओ गोड, आज तो मैं अपना खंजर भी नहीं लाई, इसे कैसे मारूंगी? सारी, उस दिन मेरी गर्दन पर खंजर रख कर, मुझे क्या कह रही थी, तेरा मडर कर दूगी? कर मेरा मडर, शंकर तुम गलत समझ रहे हो, मैं तुम्हें सारी कहानी समझाओंगी, लेकिन पहले तुम्हें गन नीचे करो आज मुझे तरी कोई बाद ले, आज मैं तेरी, इजजद लूट कर, तेरा गमन तोड़ूँगा, और फिर तेरा मडर करूँगा ने, ने, शंकर मुझे जाने दूँ, प्लीज चोड़ दो, शंकर मुझे जाने दूँ साड़े कुट्टे तेरी इंबत कैसा हो, मेरी तमन्ना गात लगाने की साड़े साड़े अम साथ निभाएंगे मन हुआ मगन ऐसी नागे मर गया तेरा यार अम मैं तेरी इस जट्के चीथड़े चीथड़े ला सामीर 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 ये मुझ से सच्चा प्यार करता है ये लव जहादी नहीं हो सकता ये दूसरे मुसलिम लड़कों की तरह नहीं है मेरा सामीर और लड़कों की तरह नहीं है तुम ठीक हो तमनना और कौन था ये हरामी और ये तुम्हें क्यों मारना चाहता था ये कुत्ता मुझे अपनी गर्फ्रेंट समझता था एक दिन मैंने इसे जार दिया तो ये अपनी इंसल्ट का बदला लेना चाहता था सामीर मैं तुमसे एक बात पूछू सच-सच जवाब दोगे समीर तुम मुस्लिम हो लेकिन अगर तुम्हें किसी हिंदू लड़की से सच्चा प्यार हो जाता तो क्या तुम उससे भी प्यार करते या उसे लव जहाद जैसे जूटे प्यार कर ड्रामा करके मार देते अरे यार, यू बकवास बात तेरे दिमाग में कहाँ से घुसगी? सारे मुस्लिम लड़के कोई होएं जादी? जो मुस्लिम लड़के ऐसा घटिया काम करे हैं वे साइको होएं और जो साइको होएं उनके लिए के हिंदू के मुसलमान वे चाव अपनी मा भेंड को मार दे मेरे अब्बू का फोन है हाब्बू अरे तु क्ये कह रहा अब्बू कह रहा कि बप्पू कह रहा हाँ जो तम समझ रहे बेटे समीर बिचोल यहने तेरी रिष्थे खातर एक लड़की का फोटो बेजा मुझे भी पसंद है और तेरी मा कूँ भी पसंद है मैं तेरे वट्षप पे बेज रहा हूँ तुझे पसंद हो तो बता रिष्थे की हां करें मेरे रिष्थे की बात चल रही है मेरे रिष्थे की चिंता तम मत करो मन्न थारी बहु ढूंड रखी है बहुत सोनी है और मैं इसके सिवा किसी से भ्या करने की सोच भी नहीं सकता हाँ बताओ एक मिनट अरे ये तो मुझसे सच में सच्चा प्यार करता है मुझसे शादी भी करना चाहता है इसका मतलब मैं ही गलक थी जो सारे मुसल्मान लड़कों को एक जैसा समझती थी लेकिन सारे मुसल्मान बुरे नहीं होते अच्छे भी होते है ये समीर भी अच्छा मुसल्मान है ले वाई तू जो चाहो थी वही हो गया उसने कर दिया काम हैं? कोई बात ना अब मैं इसे नहीं मारूंगी और अपनी सारी सच्चाई से बता दो ले मनने अपने अब बुक तेरे बारे न सब कुछ बता दिया है वे मारे भ्या के लिए एगरी हो गए है अब तू मुझे नू बता तू मुझे यहाँ बुला के के सर्प्राइज देने वारी थी तू मुझे इस तरह गूर के क्यों देख रही है अपना सर्प्राइज देना समीर सच कहूं मुझे तुमसे अब तक कोई प्यार ब्यार नहीं था ये सब सिर्फ एक ग्रामा था लेकिन आज मुझे तुमसे सच्चा प्यार हो गया मेरा सर्प्राइज जानकर तुम्हे धक्का लगेगा मुझे तुमसे सच्चा प्यार तो हो गया है मगर मैं तुमसे शादी नहीं कर सकती है? क्यो? किया अर्थ नहीं मारे ध्याम है? मैं तमन्ना नहीं तानिया हूँ, मैं मुस्लिम नहीं हिंदू हूँ और मैं तुम्हें चांद से मारना चाहती थी, क्योंकि बस यही थी मेरी पूरी कहानी, अगर हो सके तो मुझे माफ करते ला हाहा, बैं मचा आ गया, बैं निल्ली छतरी वाड़े, तू भी कैसे कैसे ड्रामे रस्ता रहा है, क्या हुआ, तू मैं ऐसे क्यों हस रहे हो, मुझे अपनी विचीत लव इस्टोरी पर हस्यारी है तानिया, तू तो मुझे जान से मानने के लिए मुसल्मान बनी, मैं तुझे मैं जान से जादा चाने के लिए मुसल्मान बना, जबकि मैं भी तो हिंदु हूँ, मैं सच कह रहा हूं तानिया, तेरी कसम, मैं सुध हिंदु हूँ, मैं तो तुझे अपनी सच्चा ही बताने वाड़ाई था, पर तन्नी सारा मामला किलियर कर दिया, तानिया, हम दोन्नों हिंदु हैं और एक दूसरे से घणा प्यार करें अब तो महरे भ्या में कोई अडजन भी ना बता करेगी ना मेरे से भ्या हाँ करूंगे ओए ओए पिटे मज़े आगे जो मन देख्या था सपना वो हो गया गोरी पूरा तेरी महरी जो होडी मिलगी जैसे घी मैं बूरा तु मेरे लड़ लड़ावेगा मैं जाओं बारी बारी जो तेरे मन में हसरत से मैं पूरी करदूं सारी तू जो रहे कि साथ मेरे या जिन्दगी का टैगी महोज मैं जितनी चाहिए उतनी ये दे धूतन प्यार की डोज मैं तू जो रहे कि साथ मेरे या जिन्दगी का टैगी महोज मैं दोनु मिलका लुटांगे हम जिन्दगी का मज़ा पूरा तेरी महरी जो होडी मिलगी जैसे घी मैं पूरा जिस दिन तेरा साथ मिला से जिन्दगी आग बुल जार होई जिस तरया होया तेरा मेरा करना पावे प्यार कोई हसी खुशी मैं कट जा जिन्दगी कर देना हो मजबूरी जो तेरे मन में हसरत से मैं पूरी कर दू सारी औरे शुरोड़ विडियो